ये South Africa के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर South Africa इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उस उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बगदा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुका प्रिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्दसतक की पारी जो है स्रेय सायर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से त अर्दीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सही के सभी फिलाडी धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पुरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है और जितकी ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारती गेंदबाज वो भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादन निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में हलाएंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे की आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन कौन से जो खिलाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वार्ड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथी बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा जो है वो भी एक बढ़ियां परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तो जहांँ पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी एक बहुत ही important खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लागातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अकसर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं ना कहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम में मुकेस कुमार जो कि तेज गेंदबाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ ये साथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे जो की तेजगेन बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो ये आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी परकार की कोई परिव परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी परकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाइस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आड़न मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मकाबले में ज़ह जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेंग 11 होगी South Africa की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बताओ दें कि Riza Hendricks होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और Riza Hendricks के साथ साथ Tony D. Zorzi जो की बाएं हाथ के बले बाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी Riza Hendricks जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वंडे मुकाबलों में होए आप फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्यादा देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खूब खिलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहले कि दोस्तो भारती टीम की एक मुक्ष कड़ी रही है डेविड मिलर भी हैं जो की काफी नीचले करम में बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडिल ओडर सम्हाल रहे है वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ यसाथ केसाओ महराज हैं दोस्तो लिंडे पेलिकोवा, सातित तबर जाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेविड मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ओन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो की आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से जो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा की आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबला बहुत ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अलाकि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जो है जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो बिला और आएए देखते है दोस्तों की इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडि गणे की थोड़ी बहुत बनी हुई है खालंकि दोस्तों कुल मिलाकर करके कह लिया जाए कि बारिस नहीं होगा तो बहुत ये अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है लेकिन 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाए दोस्तों इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर करके कह लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बा रहने वाला है तो यह पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साउथ अफरीका की लगभग लगभग सभी जित दराया थी जिसकी वज़य से तेज गेंड बाजो को काफी अच्छा स्विण मिल रहा था और श्विंग गेंड बाजी की वज़य से यह बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इसमें टीपः नजर दोस्तो तेज गेंड बाजो के साथ बल्ले बाजो के बी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंस्ट पिछ होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो धाई सोगे करीद जो है पहले पारी का उसाथ स्कोर है इस मैदान पर वहाई पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहां का आउसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहाँ पर कर ले कि स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाईस्ट टोटल इस पिच का है और लोवेस्ट टोटल 119 रन है वहाई पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करू तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस फीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आये हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तिस गेंदबाजों की योर से हमें जो है एक बढ़ियां गेंदबाजी जो है कैरतो रहा हो की बैलन्स टेपी जो है नजर आने वाला है तो mitry report की इस तिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो एक खेला है पहला वन्डे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी असमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिय है और उसमें आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साई सुदर्सन और स्रेयस अईयर की जो जूड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतक यह साज़दारी करते हुए मुकाबले को जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साई सुदर्सन और सुरेयस एयर हला कि इनसे पहले रितुराज ग बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बल्लेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला और बल्लेबाजों की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो कि पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से आउन कर लीजिए और साथ यसाथ अब बैल आइकन की घंटी को दबा लिजिए जिससे की आपके पास जो सूचनाय है वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार चे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नॉटिफिकेशन को आउन करिए मुकाबला जो की बहुत जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए है और दोस्तो टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलिग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलिग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तो आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टन्ट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती टीम की और से जहां पर केल राहूल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सबस्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखी यहां पर आपको बता दोस्तों की इस सेंट जार्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों की टी 20 के मुकाबले में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साउथ अफरीका ने ही टॉस जीता और आएए देखते है कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चरचा होता है। टॉस होस से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाडी जो आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों त से पहले आपको बता दूँ कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे दिखेरी तुराज गयकवार्ड जो पहला एक दिवस्य मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने भाई साहब लाजबाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्य मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि साइस सुदरसन ने अरद साहब अपने पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो हिनों ने अरद साहब पारी खेली है पायत HERE सीयार भी उनका जब अच्छय देते हुए नजर आयै अरद साथ की इन्हों ने आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODAI मुकाबले में जहांपर भारत और साउथ हाफरीका हाँज सामने और आपको बता दिया जै दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तो ये साउथ अफरीका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरीका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो सिरीज में आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तों जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की ओर से लिया गया था हाला कि टॉस हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्तों नहीं रह गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ के इस्तितियां मैदान के इस्तितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दू दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती ये टीम तो भारती टीम की और से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज़ कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बना है और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदी सिंग का और सदीब सिंग ने कुल दस ओपरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अर्जित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी हिलाडी जो है धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमन स्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शिदीब सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलताएं अर्जित किये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर है हमारे भारती अगेंद बाज ओभी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाब जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोइन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वाइड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज है और उनके साथी बल्लेबाज बाए है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम अमीद करते हैं कि इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसand आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जायेंगे संजू सैमसand जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा एक बड़िया परफॉरंस कर दिखा सकते थे और इसके स तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही important खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इनहें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहाँ पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों की नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं ना कहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम में मुकेस कुमार जो की तेज गेंदबाजी में इनको सफलताज कहले कि नहीं मिली और इसके साथ ये साथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथ ये साथ अरसदीव सिंग जो की तेजगेन बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो ये जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई बुनजाइस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बतादे कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टानी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वंडे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में जादा तर ये देखा जाता है लाड़ी हैं साथी साथ हेंरिक लासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंरिक लासन जो हैं आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और बहुत खुब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहल में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाएं हाथ के साथ मीडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ इसाथ केसाओ महराज हैं दोस्तो अल लिंडे पहलुकुआवा साथी तबर जाई समसी और था जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंदाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रुर से चाहेंगे कि सभी के सभ कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ऑन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो कि आज आपको इस चैनल के माध्यम से ज़ो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बहुत ही जबर्दस्त है और यह मुकाबला आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा ज़रूर है गकेब्रा के नाम से जाना जाता है गकेब्रा सहर के यह इलीजबेथ पार्क जो की संट जोर्ज भी इसका नाम है काफे लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो कि हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टी-20 मुकाबला और आईए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो ह अगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वन्डे मुकाबला यहाए शा शाट गंटे का चलने वाले मुकाबला यह तो थोड़ा बहुत बुनदा बांदी देखने को मिलन सकता है लेकिन अब ही मुसंतलब सात है नमी थोड़ा पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पीच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पीच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लड़ी सी लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पीचेज हैं सभी के सभी जो भी हैं दोस्तों वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पीचले मोकाबले में थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छोटी छोटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़े से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़े से ही बल्ले बाज फ़स आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो के भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलंच पीछ होने वाला है बिलकुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो धाइसों के करीद जो है पहले पारी का उसात स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का उसात स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज हाइस टोटल इस पिच का है और लोगेस टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करू तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आस्मान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है आमें कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साई सुदरसन और स्रेयस अईयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्ट सतकी या पारी दोनों ही बलेबाजों ने खेला और सतकी या साज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बलेबाज एक बढ़िया जो प्रदरसन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साज़दारसन और स्रेय सेयर हलागि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो और से एक बढ़िया जो खेल हैं हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो कि पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपक चुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नॉटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो की बहुती जबरदस्त होने व रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों की इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से ख खिलाडी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाडी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों तो भारती टीम की जो एका दस होगी उसमें से पहले आपको बता दो कि केल राहुल जो की कप्तान हैं और इनकी देख रेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक दिवसीय मुकाबला था उसमें काफी बढ़ी हैं उ और दसन ने अर्धसता के पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्धसता की अपारी खेली है स्रुवासाईर भी उनका जब अर्धसता की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर ज्यादा कुछ रया ही नहीं आता है मुकाबले में किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भीनंदन वेलकम स्वागतम सू स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहांपर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तों कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों यह साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तों जो मुकाबला रहा था पहला ओडिया मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एड़म मा करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्तों नहीं रह गया लेकिन इस दूसरे ओडिया मुकाबले में मैं आपको बता दो कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है त धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम न करके चेज कर लिया जिसमें और सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने बावन रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल दस ओपरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अरजित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी हिलाडी धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई प्यार की पूरी की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले की कदम पे कदम मिलाते हुए और सदीब सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अरजित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारती गेंद बाज वो भी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते ह आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे कि आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क् लाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वाइड जो कि दाए हाथ के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय दर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तों संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा जो है वो भी एक बढ़िया परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके पॉर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो क इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा स कहीं नहीं हम बात कर लें दोस्तों मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जरूरत नहीं पड़ी साथ साथ दोस्तों पर आपको बता दूँ की मुकाबले में उनकी योर सी नहीं ह कि की एक सब्सक्राइब ही रह गया था जिसका निप्टारा जोएट फुलदी पियादों ने ही किया था वहीं पर दोस्तों आपको बतादे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो की तेजगेंद बाजी में इनको सफलता ज कहले की नहीं मिली और इसके साथ साथ जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई बुनजाइस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे अड़न मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी सा रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टौनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज है और इनके साथी खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाड़ी है तो वंडे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बोल क्रिकेट में ज़्यातर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंद बाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और तो उसमें सफलत दिया जाए कि विकेट कीपर बल्ले बाज हैं और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बल्ले बाजी करने के लिए आ रह नांद्रे बर्गर हला कि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अनिता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और डेवी मुकाबलें पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को ला माध्यम से जो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बेहद ही जबर्दस्त है और ये मुकाबला जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस ओने की जो संभावना है वो जरूर यहा देखने को मिल सकता है लिकिन अभी मौसम जो है बिल्कुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे धूप हुगेगा वैसे वैसे तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं नहीं कहीं कहलें कि नमी घर्टी न ज़र आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाए दोस्तो इस मैदान पर 37 परतीसत मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58 परतीसत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल में लाकर के कहा लिया जाए है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पीछ आपके स्क्रीन पर दिखाई दे पिछ आँ होगा फोड़ी सी लाल मिट्टी की पीछ जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो ये बिलकुल नजर नहीं आरे बिलकुल एक समतल पीछ नजर आने वाला है और साथ-फरीका की लगभभभभग सभी जितने भी इस्टेडियम है और जितने भी पीच हैं सभी के सभी जो भी हैं दोस्तों वो पिछ बिल्कुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबलें थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पिछ पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नदर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फ़स आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तों तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहां का आउसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि यह स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे इस गेंदबाजों की योर से हमें जो है एक बढ़िया गेंदबाजी जो है कैरतो रहा हो की बैलेंस डेपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वन्डे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आसमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदाला टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है वह में कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइश सुदरसन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी केले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदरसन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइश सुदरसन और स्रेयस ऐयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गयकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़िया शुरुआत जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नज़र आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जा है दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बल्ले अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ अबेल आइकन की घंटी को दबा लीजिए जिससे की आपके पास जो सूचनाए हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2, 4, 6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नोटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो की बहुत ही जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए है और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जोईन करिए रहाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे है इसके साथी साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी-20 के मुकाबले में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साउथ अफरीका ने ही टॉस जीता और आएए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों दस होगी उसमें से पहले आपको बता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज काफी बड़ियां उन्होंने किया था वंटसाथ नहीं दे पाँय थैर साइज सुदरसन का और साइज सुदरसन ने तो भाई साहव लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्ती मुकाबले में दहां पर आपको बता दिया जाए कि सुद्स दरस आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट और साथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तो ये साथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साथ अफ अफ्रीका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सीरीज में आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाये जो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्लेबाजी करने का ज कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे लेकिन इस दूसरे मुकाबले में मैं आपको बता दू कि यह मुकाबला जो है सेंट दॉर्ड इलीज बेथ पार के मैदान पर जो है हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ की स्थितियां मैदान की स्थितियां यह देखना बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा और आपको बता दूस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.18 के खेल के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारतिय टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करक में अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बना है और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले कि मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खा कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मात्र रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारतिय गेंदबाज वो भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर्ट था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ टेलीग्राम चैनल को अगर आप लोगों नहीं जोईन किया तो टेलीग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहांपर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड कर दीजा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रिम्स बाक्स में मि बारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं। हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्शन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तों संजु सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजु सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा जो है वो भी एक बढ़ियां परफॉर है टीम में और तीलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से में आँपर कहना चाहेंगे ऐख बहुत ही इंपोर्टम्ट कि ये चाहिंगा ब्र हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की और से अक्सर पटेल जो की की ने कहीं हम बात कर ले दोस्तों मुकाबले में जो है इस इस भीन गेंदबाजों की जूरुत नहीं पड़ी साथ echt दोस्तों आप-को बता कि मुकेस कुमार नोंने 4 सफलता दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक है कि फिक्लते हुए नजर आएंगे और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाइस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बताओ देख कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टानी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वंडे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़ादा तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बलेबाजों की और तो इसमें सफलता बलेबाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसीवेंडर डसेन है दोस्तों जो कि एक अन्ववी खिलाडी है साथी साथ हेंरिक कलासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंरिक कलासन जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बलेबाज है और बहुत खुब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो की एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडिल ओडर समाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ यसाथ के साथ महराज हैं दोस्तो अल लिंडे पेलुकोवा साथित तबर जाई समसी और नांदरे बरगर नांदरे बरगर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बरगर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवि मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को आउन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ऑन ज़रूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो की आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर से दिखा देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा की आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों की मुकाबला बेहद ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अलाकि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जौर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिलकुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंड़िया है जो की हम ने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टी-ट वन-टी मुकाबला और आईए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो ह दो बहुत झा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है जो थोड़ा बहुत बुंदा बांध़ी देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिल्कुल साप है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे-जैसे धूप हुगेगा वैसे-वैसे तापमान में हमें बढ़त सत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर् चैक्स वगेरे जो बिल्कुल नजर नहीं आ है विल्कुल एक समतल पीछ नजर आने वाला है और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पीचES हैं सभी के सभी जो भी हैं दोस्तों वो पीछ समतल किया गया है और हमने पिछले जब फ keen ऐते हैं लेकिन इसमें टीपर्ज अ上गर के साथ साथ बल्ले बाजो के साथ बहुए ढम भीनिफित रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बले पर गेंद आने कа मतलब है कि रन बरसने वाला है तो it is a होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो धाइसों के करीद जो है पहले पारी का उसाथ स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का उसाथ स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज हाइस टोटल इस पिच का है और लोगेस टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करू तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तेज गेंदबाजों की योर से हमें जो है एक बढ़िया गेंदबाजी जो है कहरतो रहा हूं की बैलन्स टेपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता दो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो एक खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आसमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी की बदावलत टीम को सिकस्त द स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रद यहां सुरुवात जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बलेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला और बले को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ऑन कर लीजे और साथ यसाथ बेल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे की आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भ मुकाबला जो की बेहदी जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लीजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉ कि मोटन्ट है और आडएम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कके नापर के लिएक कर रहें हैं और अब मॉकाबले में जहांपर आपhelm सभी को सभी को बता दूं कि टॉस होने में हैं अब ज्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों की इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाज अपरिका ने ही टॉस जीता और आएए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों इ प्रचा दस होगी उसमें से पहले आपको बता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गय आप खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्ती मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि सुदरसन ने और दस्ता के पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्दस्ता की अपारी खेली है सुर्या सायर भी उनका ज में क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का विनंदन वेलकम स्वागतं सु तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तों कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना ल देती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तों जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की ओर से लिया गय कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्वन नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दो कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहाँ पर का रहेगी पिछ की इस् करने के लिए जब उत्री मैदान पर भारतीय टीम तो भारतीय टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सैयर ने 52 रन बना है और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओ धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम हो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिल पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंद बाज ओभी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले मे आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को आन आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगा तो जा करके टेलिग्राम चैनल को जो है आवाशेशे जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के स बाए हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथ ही बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आये तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी और से और इस के साथ इसा दोस्तों जहाँ पर तिलक वरमा है टीम में और तिलक वरमा को भी जएटीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आओं पर कहना चाहेंगे कि तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही important खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अकसर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं न कहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जरूरत नहीं पड़ी साथ ये साथ दोस्तों जो हाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप यादों की एक बेतरीन परफॉर्मेंस जो हमें देखने को मिली और कुल्दी प्यादों ने बहुत ही बेतरी जो परफॉर्मेंस है कहलिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था हमें अलगी एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जोए कुल्दी प्यादों ने ही किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो कि तेजगेंद बाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ इसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सपलता है दजकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथ इसाथ अर्सदीव सिंग जो की तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एकादस भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिलकुल भी कोई बुनजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कपतान केल राहूल है वो कोई परिवर्टन जो है नहीं करेंगे एडन माक रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़ह ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कपतान है और इनकी देख रेक में जो South Africa की प्लेइंग 11 होगी South Africa की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दें कि Riza Hendricks होंगे जो की मकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और Riza Hendricks के साथ साथ टॉनी डी जॉर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी दीजा है Hendricks जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वंडे मुकाबलों में हुए आप फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्यादा तर ये देखा जाता है कि अगर Left Right Hand combination के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंद बाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और तो उसमें सफलता बल्ले बाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसीवेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्वावी खिलाडी है साथिसाथ Michalacan जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे Michalacan जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो की एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ के साथ के साथ महराज हैं दोस्तो एन लिंडे पेलुकुआवा साथी तबर जाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेवी मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अनिता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंदाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग जरूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले दोस्तों की मुकाबला बेहाद ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जो है जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो की हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टी 20 मुकाबला और आईए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की और से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो ह बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है साथ गंटे का चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांधि देखने को मिल सकते है लेकिन अभी मौसम बिल्कू साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे plac धूप होगेगा वैसे करने वाली टीम और 58 प्रतीसत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल में लाकर के कह लिए जाये दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाये कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पीच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पीच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साउथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम है और जितने भी पीचेज है सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मों काबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पीच होने वाला है बिलकुल अगर हम साथ तोर पर साथे 300 के करीब यहां पर कर लें कि स्कूर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाइस टोटल इस पिच का है और लोगेस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस पिन गेंद बाजो से करें तो भा बाजो ने निकाले हैं तो साफ तार पर यह कहना चाहूँगा कि तेज गेंद बाज जो है इस मुकाबले में भी भारी पर्टे नहीं नजठ आ जाएंगे तेज गेंद बाजो की यौरसों हमें जो है एक बढ़िया गेंद बाजी जो है कहरतो रहों की बैलंस डिपी जो है नज़र आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्तिती कुछ सी तरीके जोहर रहेगी में बागी यहां पर आपको बता जो कि जिस तरीके से भारती टीम tenants पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला पर अर्सदीव सिंग होंगे ये सभी मिलकर के बहुत ही जबर्दस्त गेंद बाजी जो है वामे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइं सुदर्सन और स्रेयस अयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइं सुदर्सन और स्रेयस एयर हलाकि इनसे रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारती टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहाँ पर नजर आए बाकी यहाँ पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बले बाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बले बाजो की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अ अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सबस्क्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे की आ करिए नोटिफिकेशन को आउन करिए मुकाबला जो की बहुत ही जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलिग्राम चैनल को आवास से जोईन कर इसे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलिग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथी साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में टॉस बेहद ही इ बता दूं कि टॉस होने में अब ज्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहां पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जा अफरिका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साउथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आएए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस होट से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों इटीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाड़ी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारतीय टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवस्य मुकाबला था उसमें काफी बढ़ी हैं उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस स सुदरसन ने तो भाई सहाव लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्य मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि सुदरसन ने अर्धस तक अपने पहले ही ओडियाई मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्ध साथ देते हुए नजर आया और दस्ता कि इन्हों ने भी लगाया और उसके बाद तो फिर ज्यादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और उस मुकाबले मे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेलकम स्वागतम स्वागतम जी यह इस वक्ते जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसर ये South Africa के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर South Africa इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उस लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा मुहत्व नहीं रहे लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलिजबेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ के स्थितियां मैदान के स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा और आपको बता दूस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउ भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें और सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाय और नाट खान और सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अरजित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि और सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सही कि सभी हिलाडी जो है धारा साही हो गए उड़ गे जिस तरीक आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अरशिदीब सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलताएं अरजित कि ये 8 ओवर में 3 मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धरती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए ह हमारे भारती गेंदबाज ओभी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर्ट था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाब आपको मिले और टेलीग्राम चैनल को अगर आप लोगों नहीं जोईन किया तो टेलीग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलीग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो जा करके टेलीग्राम चैनल को जो है आवशेशे जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती एटीम की ओर से भी तुराज का एकवाइड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज है और उनके साथी बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा जो है वो भी एक बढ़ियां परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसा दोस्तो जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आँपर कहना चाहेंगे कि तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों की निचले करन में भारती टीम की ओर से अकसर पटेल जो की स्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़र से कहीं नहीं हम बात कर लें दोस्तो तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप या आदों ने ही किया था वही पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेसकुमार जो कि तेजगेंद बाजी में इनको सफलता जाहएंगे पर कराते हुए दिख जाएंगे तो ये जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाइ इस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आड़न मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खेलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो सा साथ टॉनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथ एक खिलाड़ी लीजा है हैंडिक जो की दाएं हाथ के खिलाड़ी हैं तो वंडे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में जादा तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और सो इसमें सफलता जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहले कि दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो कि काफी नीचले करम में बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं नांद्रे बर्गर नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहां पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रुर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब कर लीजिएगा क्योंकि या मुका dış की आज आपको इस चैनल के माध्यम से जरूर से देगा तो अपस्प्सक्राइब कर लीजिए है और जैसा कि आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबला बहर्त ही जबर्दस्त है और ये मुकाबला है आपकी स्क्रीन प इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंड्रिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ 60 मीटर कहीं 55 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो कि हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा T20 मुकाबला और आईए देखते है दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिसन होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे की थोड़ी बहुत बनी हुई है हालनकि दोस्तों कुल मिलाकर करके कह लिया जाए कि बारिसन नहीं होगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है अच्छा साथ गंटे का चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को बिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप हुगेगा पहले बले बाजी करने वाले टीम और 58 परतीसत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दरज किए है और कुल मैंलाकर के कहला जाए जए दोस्तो तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके का रहने वाला है तो ये पिछ आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लाल मिटी की पिछ जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पिछ नजर आने वाला है और साउथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पिछेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पिछ बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पिछ पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पीच होने वाला है बिलकुल अगर हम साथ तोर पर साथे 300 के करीब यहां पर कर लें कि स्कूर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाइस टोटल इस पीच का है और लोगेंश टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तो गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साथ जमीन आसमान का फर्क है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच है उसमें अगर मैं चर्चा करू तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर य और से हमें जो है एक बढ़िया गेंद बाजी जो है कैरतो रहों की बैलेंस डेपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहां पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दि दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है वामे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि सुदरसन और स्रेयस अईयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की कि यह साज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदरसन है वो करके दिखाएं और आए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइस सुदरसन और स्रेयस एयर हलाकि इनसे पहले बार भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़िया सुरुआत जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले म जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बले बाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बले बाजो की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुआत सही द बाली जिससे की आपके पास जो सूचनाए हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2, 4, 6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लीजे लिंक इन डिस्क्रिप्सन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जोईन करिए रहाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती है टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहाँ पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखी यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि T20 के मुकाबले में भी जो है ज्यादातर SOUTH अफरिका ने टॉस जीता और इसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी SOUTH अफरिका ने ही TOS जीता और आईए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौ जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवसी मुकाबला था उसमें काफी बढ कि सुदरसन ने अर्दस तक अपने पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो हिनों ने अर्दसत की अपारी खेली है उनका जब अर्दसत की इन्हों ने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं किरकेट के इस महा संगराम म वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरोताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जै दोस्तों कि भारत की टी नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जै दोस्तों जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अ अपतान एडम मारकरम की ओर से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉ या मैदान की स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दो दोस्तों कि पहले बल्ले बाद जी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदा पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की योड़ से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारतिय टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स् नाट आउट जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अर्सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रंदे करके 5 सफलताएं अर्जित किये या दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है तो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी किले की कदम पे कदम मिलाते हुए अर्सदीब सिंग के पीछे पीछे चले और 4 सफलताएं अर्जित की आठ ओवर में 37 मात्र रन दिये और साउथ अफरिका की धर्त पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंदबाज वो भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ टेलीकराम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं सब्सक्राइब जरूर से जोईन कर लियेगा जहांपर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटेसी टीम है आपको प्रोवइट करा दी जा रही है और टेलीकराम का लिंक जो है आपको पॉंमेंट भॉक्स के साथ सा हमें ख़िलते हुए नज़र आने वाले हैं तो भारतिये टीम की उर्षबी तुराज ग्यकवार्ड जो कि दाए हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथ ही बल्लेबाज बाए हाथ के साइस सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला निथा जो है वो भी एक बढ़ियां परफोर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसा दोस्तो जहाँ पर तिलक औवर्मा है टीम में और तिलक औवर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आउँआ कहना चाहेंगे कि तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी की तेज़ गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं नहीं हम बात कर ले दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दूं कि मुकाबले में उसके बाद जो है और कुल्दीप यादो की एक बेतरीन पर्फॉर्मेंस हमें देखने को मिली और कुल्दीप यादो ने बहुत ही बेतरीन जो पर्फॉर्मेंस है कह लिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था हमें अलगी एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जो एक फुल दी पियादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम में मुकेस कुमार जो कि तेज गेंदबाजी में इनको सफलता जो कहले कि नहीं मिली तो यह जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एकादस भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशेक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुनजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल हैं वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे एडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान हैं और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दें कि रिजा हैंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हैंडिक्स के साथ साथ टौनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हैंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्या तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गिन्दबाजों को परसान किया जाता है बलेबाजों की और तो इसमें सफलता बलेबाजों को मिलती है तो आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बलेबाज है और बहुत ихilते हैं लेकिन इ는को चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहले की दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी है जो की काफी निचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ के साथ के साथ महराज हैं दोस्तो एन लिंडे पेलुकोवा साथित तबर जाई सम्सी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवि मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंदाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को सबस्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले दोस्तों की मुकाबला बेहाद ही जबर्दस्त है और ये मुकाबला आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की संट जौर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंड्रिया है तिर्ची तर्ची है बिलकुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंड्रिया है जो की हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टीटवन्टी मुकाबला और आएए देखते है दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस ओने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे कि थोड़ी बहुत बनी हुई है फालनकि दोस्तों कुल मिलाकर कर के कहलिया जाए कि बारिस नहीं होगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुक दोस्तों हमें कही न कहीं कहले कि नमी जो है घटती ही नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाए दोस्तों इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाले टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज कि हैं और कुल में लगार करे कह लिए जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजिज है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिए जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर सरह रहेगा आईए हम पीछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पीछ रिपोर्ट में आपको और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पीचेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पीच बिल्कुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है बल्ले बाजो के भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलंस्ट पीच होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो ड़्ाइसों के करीड जो ह है क्योंकि 317 रन जो है हाइस टोटल इस पीच का है और लोएस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आप पर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच है उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर यह कहना चाहूँगा कि तेज गेंद बाज जो है इस्प रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जोहर रहेगी इस मुकाबले में बाकि यहाँ पर आपको बता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से सौथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो जस्त गेंद बाजी जो है हमें कराते हुए नजर आएं हैं और जैसा कि सुदर्सन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी केले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइस सुदर्सन और स्रेयस ऐयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम ही कुल मिला करके बल्ले बाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बल्ले बाजो की और से एक बढ़िया जो खेल है हमें नजर आएगा असदीव सिंग जो कि पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं और दोस्तों आप के पास जो सूचनाएं हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2, 4, 6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को आउन करिए मुकाबला जो की बहुत जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे ह और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहां पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़े है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी-20 के मकाबले में भी जो है ज्यादा तर साउथ वंडे मुकाबले में भी साउथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों गी टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाड़ी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों तो भारती टीम की जो एका दस होगी उसमें स से पहले आपको बता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक करियर के पहले ही मैच में जो हिनों ने अर्दस्ता की अपारी खेली है उनका जब अर्दस्ता की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आए आए मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दें कि पहला जो मुका में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेल्कम स्वागतम स्वागतम जिया इस वक्त जितने भी दोस्त तमा करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों यह South Africa के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर South Africa इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की और से लिया गया था हाला कि टॉस हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब कियल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि यह मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पीछ के स्थितियां मैदान के स्थितियां यह देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की यह पारी जो जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अर्सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रंदे करके 5 सफलताएं अर्जित किये यानि कि दोस्तो कि पूरी जो है कहले कि मकान जो धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीब सिंग के पीछे पीछ बाज वो भी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको कुलदी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ एकलिड़ारी चैनल को अगर आप लोगोने नहीं जोईन किया तो टेलीग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहांपर आपको हर एक मुकाबले की जो फैन्टसी टीम है आपको प्रोईड करा दीजा रही है टेलीग्राम का लिंक जो है आपको कमेंट बोक्स के साथ साथ description box भी जो है मिल जाएगा तो जाकर के telegram channel को जो है आवाशेशे जोईन करिएगा आपको जो link है वो comment box के साथ सा description box में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की और से नी-टुराज' काईक वार्ड जो कि दाएगाड के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाएगाड के साई सुदर्सन जो कि एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला ने था जो है वो भी एक बढ़िया परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तो जहाँ पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आँपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं ना कहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम में मुकेस कुमार जो कि तेज गेंदबाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ ये साथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे जो की तेजगेन बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो ये आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई पर परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आइडन माक रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खेलते हुए नजर आएंग और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टानी डी जोरजी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथी खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स की दाएं हाथ के खिलाड़ी है तो वंडे मुकाबलों में हुए या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्यादा देखा जाता है कि अगर left-right hand combination के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बल्लेबाजों की और तो इसमें सफलता बल्लेबाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसी वेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्ववी खिलाडी है साथी साथ हेंरिक कलासन जो की आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हैंडिक कलासन जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ यसाथ केसाओ महराज हैं दोस्तो लिंडे पेलिकोवा, सातित तबरजाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेवी मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ओन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो कि आज आज आपको इस चैनल के माधियम से जो है जरूर से दिखाए देगा तो छैनल को सबसक्राइब कर लीजिए अब कि इसका जो नाम है तोर रसाथ पटा में जरूर है गाकेब्रा के नाम से जाना जाता है गाकेबरा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो की हमने देखा भी इस मैदान पर दूसरा टी-20 मुकाबला और आएए देखते है दोस्तों की इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अनुरूप दिखाई दे रही है बारिसन होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे कि थोड़ी बहुत बनी हुई है हालनकि दोस्तों कुल मिलाकर करके कह लिया जाए कि बारिसन नहीं होगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वनडे मुकाबला है छ साथ गंटे का चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदि देखने को मिल सकता है यहाँ दोस्तों इस मैदान पर 37 परतीसत मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58 परतीसत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये है और कुल मिलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पिच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लड़ सी लाल मिटी की पिच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पीचेज हैं सभी के सभी जो भी हैं दोस्तो वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पीचले मुकाबले में थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छोटी छोटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और श्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बले बाज फस आते हैं लेकिन इसमिटी पर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथथ बले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बले पर गेंद आएगी और बले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलनस्ड पारी में 210-15 रन जो है यहां का आउसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि यह स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाईस टोटल इस पिछ का है और लोगेस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करू तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे इस गेंद बाजों की योर्ट से हमें एक बढ़िया गेंद बाजी कहरत हो रही हों की बैलेंजट पीच नजर आने वाला है तो पीच रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो एक खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी अस्मान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ जैसा कि साई सुदर्सन और स्रेयस अयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी यह पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी यह साज़दारी करते हुए मुकाबले को जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही गाइकवाड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतीय टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मु से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ऑन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन क घंटी को दबा लिजिया जिससे की आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार छे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल स आदे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्सन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको ब सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर को मिला करके कह है तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी-20 के मुकाबले में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहल सहुस से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाडी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों भारती टीम की जो एकादस होगी उसमें तो से पहले आपको पता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे दिखे लितुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवसी मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने भाई साहब लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवसी देते हुए नजर आया और दसता कि इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इस के साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जा मज़ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहुल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि भाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गा लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं और आपको बता दो दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफ्रिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा क कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सैयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेल और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अर्शदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके 5 सफलताएं अरजित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि अर्शदीब सिंग की पूरी तरीके है है कहले कि मकान जए धारा साही हो जाता है वैसरे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो सौध अफरिका की ही टीम वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारतिय गेंदबाज वह भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ टेलीगराम चैनल को अगर आप लोगों नहीं जोइन जोई ख लेंगा तो टेलीगराम चैनल को भी जोईन कर लिए गा जहां पर आपको हर एक मुक्투 में भोकस कि ऑने आपकौ के को मबाइगगा, आपको जो लिंक है वो पहाल थी तीम को एक दस है उसमें कौन-कौन से जो तो भारती एटीम की ओर से भी तुराज का एकवार्ड जो की दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथी बल्लेबाज बाएं हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदरसन जो है हमें खा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तों जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर मैं आँवे पर कहना चाहेंगे वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंम्पोर्टन्ट खिलाडी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी की तेज़ गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं नहीं हम बात कर ले दोस्तों मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो कि तेज गेंदबाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ यसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सपलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अरसदीव सिंग जो की तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एकादस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशेक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाइस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहूल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे अडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की और से जो खिलाड़ी होंगे उसमें आपको बता देख कि रिजा हेंडरिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजाँ हेंड़ीक्स के साथ-साथ टौनी डी जौरजी जोकी बाइं हाथ के बलेबाज है और इनके साथ हेंड़ी रिजाँ हेंड़ीक्स की दाइं हाथ के खिलाड़ी है तो वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़ाद तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है कि गेंद बाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और तो उसमें सफलता बल्ले बाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसी वेंडर डसेन है दोस्तों जो कि एक अन्फवी खिलाडी है साथी साथ हेंडिक क्लासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंडिक क्लासन जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खुब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कैले की दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ केसाओ महराज हैं दोस्तो लिंडे पेलुकुआवा साथित तबर जाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेविड मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस सुदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक अलबी डाबलू आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छ तो चैनल को अवाशे से जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए गा और नौटिफिकेशन को भी ऑन जरूर से कर लीजिए गा क्योंकि ये मुकाबला जो की आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफ़े लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तो कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोल आईए देखते हैं दोस्तो कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे कि थोड़ी बहुत बनी हुई है खालंकि दोस्तो कुल मिलाकर कर के कहलिया जाए कि बारिस नहीं होगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुका हमें कही नहीं कहीं कहले कि नमी घटती ही नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाए दोस्तो इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कु गेंद बाजीज है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पिछ आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पिछ जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आरे बिलकुल एक समतल पिछ नजर आने वाला है और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पिछेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पिछ बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घहांस देखी थी और मैदान पर साथी पिछ पर ज पही ही अच्छा सूइंग मिल रहा था और शूइंग गेंदबाजी की वजह से ही बल्ले बाज फसद आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तों तेसे गेंद बाजों के दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का आउसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर लें कि यह स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज है हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेस टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद विक्टे तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इसमीन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जोहर रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको बता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी ज खान होंगे जहां पर अर्शदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबर्दस्त गेंद बाजी जो है हमें कराते हुए नजर आएं हैं और जैसा कि सुदर्सन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल बाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइस सुदर्सन और स्रेयस ऐयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गयकवार्ड भी हैं तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतीय टीम की और से एक बढ़िया सु में रहने वाला है मुकाबला और बल्लेबाजों की और से एक बढ़िया जो खेल हैं हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अप के पास जो सूचनाए हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार चे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जा वससे जोईन कर लिए लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती है टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब ज लियाज है तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी-20 के मुकाबलों में भी ज्यादा तर साथ अफरिका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता देए कि दोन उसमें सबसे पहले आपको बता दो कि केल राहुल जो की टीम के कपतान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गैकावार्ड होंगे खेलते हुब नज़र आंगे देखे लिए तुराज गैकवाड जो पहला एक दिवस्टी मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने तो भाई साहब लाजबाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्टी मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि सुदरसन ने और साइस सुदरसन ने और साइस तक अपने पहले ही ओडियाई मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अपारी खेली है सुर्य साइर भी उनका जबर्दस साथ देते हुए नजर आया अर्दस साथ की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं इस दूसरे ODII मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिक के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ओडी आई मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकर हमकी योड़ से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपोर्टेंट समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब कियल राहुल ने कहा कि कोई बात नही थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ओडियाई मुकाबले में मैं आपको बता दू कि यह मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यह पर का रहेगी पीछ के स्थितियां मैदान के स्थितियां यह देखना बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा और आपको बता दूस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफ्रिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.03 के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के ल चार ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी पूरी तरीके से तुफान आगया आवेस खान और अर्सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अर्जित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि अर्सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी फिलाडी ज हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले की कदम पे कदम मिलाते हुए साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंदबाज वह भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे कि आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की और से भी तुराज का एक तीसरे मकाबले में जहाँ पर उनकी ओर से भी जो है बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां परदर्शन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ साथ यसाध दोस्तों संजु वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आउपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जार हैं और तिला कवर्मा की ओर से भी जो है हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की स्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं ना कहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम है मुकेस कुमार जो की तेजगेंद बाजी में इनको सफलताज कहले कि नहीं मिली और इसके साथ इसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे जो की तेजगेन बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी परकार की कोई परि परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खेलते हुए नजर आएंग और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टॉनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज है और इनके साथ ही खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाड़ी है तो वंडे मुकाबलों में हुए या फिर वाइड बॉल की स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो ह फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो दस मैच है उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंदबाजों ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पीन गेंदबाजों ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तेज गेंदबाजों की योर से हमें जो है एक बढ़िया गेंदबाजी जो है कहरतो रहा हूं कि बैलेंज डेपीच जो है नजर आने वाला है तो पिच रिपोर्ट की इस्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता दो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिव आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबर्दस्त गेंदबाजी जो है कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि सुदर्सन और स्रेयस अईयर की जो जोड़ी रही थी कैलेकुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी यह पारी दोनों की बलेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आएए देखते हैं कि किस तरीके साइस सुदर्सन और स्रेयस अईयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बलेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला और बलेबाजों की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर पीछे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लिजे और साथ यसाथ बेल आइकन की घंटी को दबा लिजे जिससे की आपके पास जो सूचनाए हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार चे मिनट जो भी हमारे स जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलिग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक टेलिग्राम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथी साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टन्ट है और आडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है औ और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर की पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों की टी-20 के मुकाबले में भी ज़्यादा तर साओथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साओथ अफरीका ने ही टॉस जीता और आएए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन- पहले आपको बता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक विश्टी मकाबले में जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि सुएंस दर सन ने अर्दस्था के पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इनकी अपारी खेली है सुर्य सायर भी उनका जब अर्दस साथ देते हुए नजर आया अर्दस साथ की इन्हों ने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सुरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तो यह साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ओडिया मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्लेबाजी करने का जो फैसला है सा है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गए लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि यह मुकाबला जो है सेंट दॉर्द इलिजबेत पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ के इस्थितियां मैदान के इस्थितियां यह देखना बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा और आपको बता दू दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती यह टीम तो भारती यह टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंद बाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सैयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंद बाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अर्सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके 5 सफलताएं अरजित किये यानि की दोस्तों हम कहले की और सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी फिलाडी धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भूकमप में हमने देखा है, कई बार की पुरी कि पुरी जो है, कहले कि मकान जो हरा साही हो जाता है, वैसे पुरी तरीके से हम कहले कि जो South Africa की टीम है, वह पुरी तरीके से धौस्थ हो गई, वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंदबाज वह भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाड़ी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से कर लिए जिससे कि आपको पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों नहीं जोइन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो जाकर के टेलि टीम की ओर से भी तुराज का एक वाइड जो की दाए हाथ के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तों संजू सैमसन जो है आप तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से महाँ पर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहाँ पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं नहीं हम बात कर ले दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जरूरत नहीं पड़ी साथ यसाथ दोस्तों वहाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुल्दी प्यादों नजर आ रहे हैं और कुल्दी प्यादों की एक बेतरीन परफॉर्मेंस हमें देखने को मिली और कुल्दी प्यादों ने बहुत ही बेतरीन जो परफॉर्मेंस है कह लिया जा दोस्तों उनकी ओर से देखने को नहीं मिली और इसके साथ यसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अरसदीव सिंग जो की तेजगेन बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लग आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साथ अफरीका की प्लेंग 11 होगी साथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता देख की रिजा हेंडिक्स या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में जादा तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बले बाजों की और तो उसमें सफलता बल बले बाज हैं और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहले की दोस्तों भारती टीम की एक मुख्य कड़ी देई है डेविड मिलर भी हैं जो की काफी नीचले करम में बले बाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिड़ी समसी और नांद्रे बर्गर नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेविड मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अनिता जो एक और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूलें जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवासे सब्सक्राइब कर लीजिए गा और नौटिफिकेशन को भी अन जरूर से कर लीजिए ग है आला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गखेब्रा के नाम से जाना जाता है गखेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की संट जोर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो कि हमने देखा भी इस मैदान पर दूसरा T20 मुकाबला और आएए देखते है दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बारिस नहीं होगा तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है 6-7 गंडे का चलने वाले मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है और कुल मिला करके क्या लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजीज है वो कहीं न कहीं य खाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे की क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरीका की लगभभभभभभ सभी जितने भी स्टेडियम है और जितने भी पी जो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़े से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तों तेज गेंद बाजों के साथ साथ बल्ले बाजों के भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर का उसत स्कोर है इस मैदान पर वहाई पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहां का उसत स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाईश टोटल इस पिच का है और लोवेश टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तो पीच रिपोर्ट की इस्तिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता दो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी यह मुकाबला जो खेला है पहला वड़े मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आसमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है वामे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइं सुदरसन और स्रेयस एयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी यह पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी यह साज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदरसन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइं सुदरसन और स्रेयस एयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारती एक टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बल्ले अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ऑन कर लीजिए और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजिए जि देर बिल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो कि बहुत जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो कि हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की औ दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और एडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मुकाबले में जह जादा वक्त नहीं रहा गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहां पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जार्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी ट्वंटी के मकाबलों में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मकाबले में भी प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाडी जो आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर लें दोस्तों तो भारती टीम की जो एका दस होगी उसमें तो से पहले आप जो पहला एक दिवसी मुकाबला था काफी बढ़िए उन्हों ने किया था। वाट साथ नहीं दे पाये थे साइश सुदरसन का और साइश सुदरसन ने भाई साहव ला जबाब खेला ले में पहले ऑंतराश्टि एक दिवसी मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए क 200 शुदर्षन नेहीं अर्दसताक अपने आपको फाहा प्लाइंग 11 बताने से पहले हम यारत दीला दें कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कोछ हुआ था और उस मुकाबले में थो है हमने क्या कुछ देखे थे और इस वख जितनी में मारे साथ ही जुट रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं इस दूसरे ODI मुकाबले में जहांपर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ ज गया था हाला कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहुल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ के स्थितियां मैदान के स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और ये टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सैयर ने 52 रन बना और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आगया पूरी तरीके से तुफान आगया आवेस खान और अर्सधीब सिंग का और शदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके 5 सफलताएं अर्जित किये यानि कि दोस्तों हम कहले की अर्सधीब सिंग की पूरी तरीके केले कि मकान जो धरा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेश्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीब सिंग के पीछे-पीछे चले और चार स एंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुलदी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में हलांकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे कि आपको पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलीग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोइँ किया तो टेलीग्राम चैनल को भी जोइन कर लिजेगा जहाँ पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी तीम है आपको प्रोवाइड करा दिजा रही है तेलीग्राम का लिंक जो है आपको comment बॉक्स के साथ सा description box भी जो है मिल जाएगा तो जाकर के टेली ग्राम चैनल को जो है आवाशेशे जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो comment box के साथ सा description box में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एकवाइड जो की दाए हाथ के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आये तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला ने था जो है वो भी एक बढ़ियां परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसा दोस्तो जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है तिलक वर्मा हमें यहां पर एक बढ़ियां पारी देखने की उमीद है बाकि आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पर टेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और स्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी योगि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ास से कहीन है कहीं हम बात कर ले दोस्तों मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं वहीं पर दोस्तों आपको बताता है कि मुकेश कुमार एं टीम में मुकेश कुमार जो की तेजगेंदबाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेस खान जीनोंने चार सपलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अरसदीव सिंग जो की तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो ये जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशेक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई बुनजाइस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल हैं वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बताते है कि रिजा हैंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और iaएंरिक्स के साथ साथ टॉनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथी खीलाड़ी रीजक्स जो की दाएं हाथ के खीलाड़ी है तो वनडे मुकाबलों में हुए आप फिर वाइड बोल किर्केट में ज़ादतर देखा जाता है कि अगर left right hand combination के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंद बाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और तो उसमें सफलता बल्ले बाजों को मिलती है और इसके साथिसाथ रसीवेंडर डसेन है दोस्तों जो कि एक अंफ़वी खिलाडी है और बहुत खुब खिलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहले की दोस्तों भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी हैं जो कि काफी नीचले करम में बल्ले बाजी करने के लिए आ रहे हैं वाले हैं इसके साथ हैसाथ केसो महराज है दोस्तो लिनंडे पेली कोवा साति तबर जाई समसी और अनांद्रे बर्गर नांध्रे बर्गर हलाका अपना डेविए मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नंद्रे बर्गर की अभी मुझे वह गेंद याद है जो की साइस सुदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्य था जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए गा और नौटिफिकेशन को भी ओन ज़रूर से कर लीजिए गा क्योंकि ये मुकाबला जो की आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों की मुकाबला बेहादी जबर्दस्त है और ये मुकाबला जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफे लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो की हमने देखा भी इस मैदान पर दूसरा T20 मुकाबला और आईए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की और से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो ह तो बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप हुगेगा वैसे वैसे जो है तापमान मे हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं नहीं जो है घटती ही नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं Nathan, बता दिया जर दोस्तों इस मैदान पर 37 परती सत मकाबले बल्ले बाजि करने वाली टीम और 58 परती सत मकाबले पहले ग bundle बाजि करने वाली टीमों ने जीत दरजि किये हैं और कुल मिलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आये हम pitch report की चर्चा कर लेते हैं pitch report में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो बिलकुल नजर नहीं आरे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरीका की लगभग लगभग सभी जितने भी सभी के सभी जो भी हैं दोस्तो वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर थोड़ी छोट छोटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स् लेकिन इसमें टी पर जोए दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पीच होने वाला है बिलकुल अगर हम साथ तोर पर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर लें कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो 17 विक्टे जो है स्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर यह कहना चाहूंगा कि तेज गेंद बाज जो है स्पिन गेंद बाजो पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तेज गे वसी ये मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आस्मान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत तीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान ह होंगे जहां पर अर्शदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि सुदर्सन और स्रेयस अईयर की जो जूड़ी रही थी क्याले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्ले बाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइस सुदर्सन और स्रेयस अईयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतीय टीम की और से एक बढ़िया खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बलेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला और बलेबाजों की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव स अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ अबैल आइकन की घंटी को दबा लिजिए जिससे ही आपके पास जो सूचनाए है वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2, 4, 6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नॉटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो की बहुत ही जबरदस्थ होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए है और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीग्राम को जुआइन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे है इसके साथी साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टास बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि टी-20 के मकाबलों में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके ब से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौन-कौन से खिलाडी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों तो भ तुराज गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे दिखेरी तुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवस्तिय मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने तो भाई सहाव प्लेइंग 11 पताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने विमारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं किरकेट के इस म वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं इस दूसरे ODII मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाये दोस्तों कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता द समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गा लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बत तो दोस्तों कि पहले बल्ले बाद जी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सायर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबा पांच सफलताएं अरजित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि और सदीव सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सही कि लाड़ी जो है धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले कि मकान धराशाही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिल्कुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे-पीछे चले और चार सफलता है अर जि विकर था उसको कुलदी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में हलांकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे कि आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आपको जो लिंक है वो कॉमेट बाक्स के साथ साथ डिस्क्रीप्शन बाक्स में मिल जाएगा आइए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की और से भी तुराज का एक जो की दाए हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथी बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आये तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी और से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदर्सन हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसाथ दोस्तों संजू सैमसन आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन उन्हें मौका नहीं मिला निथा वो भी एक बढ़िया परफॉर्मेंस कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तों जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आपर कहना चाहेंगे कि तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अकसर पाटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं नहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं जिसका निप्टारा जो है खुलदी प्यादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो कि तेज गेंदबाजी में इनको सफलताज कहले कि नहीं मिली और इसके साथ यसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सपलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथ यसाथ अरसदीव सिंग जो की तेजगेंद बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशेक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाइस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरिका की प्लेंग 11 होगी साउथ अफरिका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बताद है कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टौनी डी जौर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथ इंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वन्डे मुकाबलों में हुए आप फिर वाइड बॉल किरिकेट में ज़ादतर यह देखा जाता है कि अगर left-right hand combination के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है कि गेंद बाजों को परसान किया जाता है बल्ले बाजों की और तो उसमें सफलता बल्ले बाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसीवेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्वअवी खिलाडी है साथी साथ Henry Klaassen जो की आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नज़र आएंगे Henry Klaassen जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्ले बाज है और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो कि काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाएं हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ के साथ के साथ महराज हैं दोस्तो अल लिंडे पेलुकुआवा साथी तबर जाई संसी और नांद्रे बर्गर नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेवी मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अ नौटिफिकेशन को आउन करना ना भूलें जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रौइड करने वाले हैं तो चैनल को आपता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बहली जبرदस्त है और ये मुकाबला आपके स्क्रीन पर इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गकेब्रा के नाम से जाना जाता है गकेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफ़े लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान क कि टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे धूप हुगेगा वैसे वैसे तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं कहीं कहले कि नमी घटती हुई नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाए दोस्तों इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर के कहले जाए दोस्तों तो तेज गें तो यह पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा फोड़ी सी लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे की क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आरे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरीका की लगभग लगभग सभी जितने भी स हैं सभी के सभी जो भी हैं दोस्तो वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फ़स आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने क का मतलब है कि run बरसने वाला है तो balanced pitch होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो 2500 के करीद जो है पहले पारी का ओसत स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 run जो है यहां क स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 run जो है highest total इस pitch का है और lowest total 119 run है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस पिन गेंद बाजो से करे तो भाई साब जमीन आसमान का फर कहें बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पीन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर यह कहना चाहूँगा कि तेज आने वाला है तो पिच रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जोह रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको बता दो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो confidence है वो अभी आस्मान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदूलत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है हमें कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साई सुदर्सन और स्रेयस अईयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साई सुदर्सन और स्रेयस अईयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गयकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम उमी ही कुल मिला करके बल्लेबाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बल्लेबाजो की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं औ और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे ही आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2-4-6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीड कि इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेली ग्राम को जुआइन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रहा गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहां पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड अतर साथ अफरिका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आएए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस होँस से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनों इटीमों के प्लेइंग 11 में कौन कौन से खिलाडी खेल रहा हैं कौन कौन से खिलाडी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारतिये टीम की अगर ह गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे दिखेरी तुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवस्य मुकाबला था उसमें काफी बढ़ी हैं उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने तो भाई साहब लाजवाब खेला ह इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवस्य मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि सुदरसन ने अर्द सुदरसन ने अर्द साथ तक अपने पहले ही ओडियाई मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो हिन्होंने अर्द साथ की अपारी खेली है सुर्य सायर भी उनका जब अर्दस साथ देते हुए नजर आया अर्दस साथ की इन्हों ने भी लगाया और उसके बाद तो फिर ज्यादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्य क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं किरकेट के इस महा संग्राम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेल्कम स्वागतम सु स्वागतम जिया इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरीका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरीका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फि अफरिका कप्तान एड़ाम मारकरम की ओर से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पिछ की स्थितियां मैदान की स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दू दोस्तों कि पहले बल्ले बाद जी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.03 के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती ये टीम तो भारती ये टीम की योड़ से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.04 ओबर की गेंदबाजी के साथ भारती टीम ने इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्धसतक की पारी जो है स्रेय सायर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कैले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अरजित किये यानि की दोस्तों हम कहले की और सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी फिलाडी धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरी तरीके से हम कहलें दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओ आया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में हलांकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप को मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा हमें खेलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारतिय टीम की योर से भी तुराज का एक ट्रॉड जो की दाएं हाथ के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाएं हाथ के साई सुदर्सन जो की एक जबरदस्त औपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सियर पीछे-पीछे सांथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मकाबले में जहाँ पर उनकी ओर से भी बढ़िया कहले दोस्तों कि जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके सा तिसा दोस्तो जहाँ पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं यहाँ पर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लागातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जार रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंद कर ले दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप यादों की एक बेतरीन परफॉमेंस जो हमे ही किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो की तेज गेंद बाजी में इनको सफलता है आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अर्शदीव सिंग जो की तेजगेन बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका भारती टीम की प्लेइंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी परकार की कोई परिवर्तन करने की बिलकुल भी कोई गुण जाईस नजर नहीं आरही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दे कि रिजा हैंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हैंडिक्स के साथ साथ टौनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हैंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है तो वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में जादा तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बल्लेबाजों की और तो इसमें सफलता बल्लेबाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसीवेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्ववी खिलाडी है साथी साथ हेंरिक कलासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंरिक कलासन जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खुब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो की एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडी लॉडर समाल रहे हैं वियान मुल्डर ओल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ के साथ के साथ महराज हैं दोस्तो अल लिंडे पहलु कोवा साथित तबर जाई समसी और नांद्रे बर्गर नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं लेकि नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस सुदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवि मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है इस चैनल के माध्यम से जो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बेहाद ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अलाकि इसका जो नाम है थ Limited साथ पता ज़रूर है गकेबरा के नाम से जहाए जाना जाता है गकेबरा सहर के ये इलिज बेथ पार्क जो कि सिंट जॉर्स भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदा का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान क कि टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे धूप होगेगा वैसे तापमान में हमें बढ़ोतरी नظर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं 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 कहलें कि नमी घटती हुई नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता दिया जाय दोस्तो इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आएए हम पिच रिपोर्ट की शर्चा कर लेते हैं पिच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पीच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पीच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पीच नजर आने वाला है और साथ अफरीका की लगभग लगभग सभी जितने भ भी है दोस्तो वो पीच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छोट छोटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल है तो बैलेंजड पीच होने वाला है बिलकुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो 2800 के करीद जो है पहले पारी का उसात स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का उ स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज है हाइस टोटल इस पीच का है और लोवेश टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करे तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बि बाजसे कहना चाहूँगा कि तेज गेंद बाज जो है इस पिन गेंद बाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नज़र आएंगे और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आजाएंगे इस गेंदबाजों की ओर से हमें जो है एक बढ़िया गेंदबाजी जो है कैरतो रहा हूं की बैलंस डेपी जो है नजर आने वाला है तो पिच रिपोर्ट की स्थिति कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो एक खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो confidence है वो अभी असमान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़िया गेंद जो है हमें कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साई सुदर्सन और स्रेयस अयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलाकर के दोस्तों की अर्थ सतकी यह पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी यह साज़दारी करते हुए मुकाबले को जिताया और एक बार फि से पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतीय टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिय जा दोस्तों की मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बले बाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बले बाजो की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव कि घंटी को दबा लीजिया जिससे की आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो, चार, चे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो कि बहुत ही जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीगराम चैनल को अवसे से ज्वाइन कर लिए लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कॉमेंट बॉक्स टेली ग्राम को जुआइन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टन्ट है और एडम माकरम के साथ जो की टीम के कपतान है और उंके विरोदी टीम के कपतान भारतिय टीम की उच्छी जहां पर केल राखुल टीम की कपतानी कर रहे हैं और आप मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तोस जीता और उसके बाद पहले वन्डे मुकाबले में भी साउथ अफरीका ने ही टॉस जीता और आए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले अगर हम प्लेङग 11 की बात कर लें दोस्तो तो भारती टीम की जो एकादस होगी तो पहले आपको बता दू कि के टीम के कप्तान हैhus और इनकी जबाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतर ony अंतरराष्टी एक दिवास्ती मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाया कि सुछाइन सुधर सनर सन्हें और दो सफथा कपने पहले ही ODI मैच में अपने के 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम म वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले स्वागताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODII मुकाबले में जहां पर भारत और साथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जै दोस्तों कि भारत की तीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की योर से लिया लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जॉर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहाँ पर का रहेगी पिछ इस दसमलो टीन ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की योड़ से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके इस दहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भा 17 रन बना करके चेज़ कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और पिलाडी जो है धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आव साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंद बाज वो भी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाब जो है आपको मिले और टेलीग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलीग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे, भारती टीम की जो एक अदस है उसमें कौन कौन से जो खिलाडी है वह में खेलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती है टीम की ओर से नितुराज का एकवाइड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज है और उनके साथी बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदरसन जो है हमें साथ सकते थे और इसके साथ दोस्तो जहां पर तीलक वर्मा है टीम में और तीलक वर्मा को भी ठीम में मोका धीया गया है जरूर से में आप पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ा से कही कहीं हम बात कर ले दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुल दीप यादों नजर आ रहे हैं और कुल दीप यादों की एक बेतरीन परफॉर मैंने से कह लिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था मैं अलाई की एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जोयद फुल्दी पियादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दें कि मुकेश कुमार है टीम में नजर आएंगे साथे साथ अर्सदीर सिंग जो की तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुनजाईस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की और से जो खिलाड़ी होंगे उसमें आपको बता दें कि रिजा हैंडरिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टॉनी डी जॉर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथ ही खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाड़ी है तो वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्यातर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद ज़रूर मिलता है कि गिंत बाजों को परसान किया जाता है बल्लेबाजों की और तो इसमें सफलता बल्लेबाजों को मिलती है और इसके 70-70 रासी वेंडर डसेन है दोस्तो जो कि एक 90 खिलड़ी है साथी साथ हेंरिक कलासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंरिक कलासन जो है आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बलेबाज है और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो की एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी है जो की काफी निचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडिल ओडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ के साथ के साथ महराज हैं दोस्तो एन डिन्डे पेलुकोवा साथित तबर जाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवि मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ओन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो कि आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बहुत ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गक्यब्रा के नाम से जाना जाता है गक्यब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जोर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिलकुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो कि हमने देखा भी इस मैदान पर दूसरा टी-20 मुकाबला और आएए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की और से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिसन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो ह तो बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप हुगेगा वैस सी करने वाली टीम और 58 परतीसत मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल में लाकर के कह लिए जाये दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाये कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पिच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पिच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पिच नजर आने वाला है और साउथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम है और जितने भी पिचेज है सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पिच बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिचले मुकाबले में थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पिच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पिच होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो 2500 के करीब पहले पारी का ओसत स्कोर है इस मैदान पर वहाँ पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहाँ का ओसत स्कोर है साड़े 300 के करीब यहाँ पर कर ले कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेश टोटल 119 रन है वहाँ पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल मैं आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं इस गेंद बाजो की योर से हमें जो है एक बढ़िया गेंद बाजी जो है कैरतो रहों की बैलेंस डेपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वन्डे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी असमान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है वामे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइं सुदरसन और स्रेयस अईयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी या साज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदरसन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइं सुदरसन और स्रेयस अईयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की ओर से एक बढ़िया सुरुआत जो है हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहाँ पर नजर आए बाकी यहाँ पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बल सदीव सिंग अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा ली सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नोटिफिकेशन को आउन करिए मुकाबला जो की बहुत जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों ट मुकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मुकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूं की के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं नहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों कि T20 के मुकाबले में भी ज्यादा तर साउथ अफरिका ने टॉस जीता और आए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग केल राहुल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक दिवस्य मुकाबला था उसम सबाइस सुदरसन ने अर्दसता का अपने पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इनोंने अर्दसता की अपारी खेली है सुर्य सब्सक्राज भी उनका जबर 10 देते हुए नजर आया अर्दसता की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर ज्यादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको playing 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और उस मुकाबले में में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने विमारे साथी स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तों कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो स्रीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तों जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दो कि पहले बल्लेबाजी कर फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट दोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारतिय टीम ने इ सांट आउट जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रंदे करके पांच सफलताएं अरजित किये या फिबार की पूरी की पूरी कि पूरी जो है कैले की मकान जो हरा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउठ अफरिका की टीम वे कुले की कदम पे कदम मिलाते हुए अरजिब सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित की ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारतिय गेंदबाज वो भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुलदी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलांकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से कर कर लखिए जिससे की आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहाँ पर आपको हर एक मुकाबले की जो आएए हम आपको बता दे भार्ती टीम की जो एक अदस है। उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं। वहीं खिलते हुए नजर आने वाले हैं। मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्शन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसाथ दोस्तो संजु सैमसन जो है आपको मुकाबले में टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आँपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके ह बात कर ले दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप यादों की एक बेतरीन परफॉमेंस जो हैं हमें देखने को मिली और कुलदी प्यादों ने बहुत ही बेतरी जो परफॉर्मेंस कहा लिया जा दोस्तों उनकी योर्श देखने को मिला था हमें आलाई कि एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जोएट फुल्दी पियादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बतादे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो कि तेजगेंद बाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दजकी और आज के मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे साथ इसाथ अरसदीर सिंग जो कि तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो ये जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिलकुल भी कोई गुनजाईस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल हैं वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे एडन मार्क रिकम जो है आपको पता दिया जै दोस्तों की मुकाबले में जो है जरूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान हैं और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगा जो कि हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टी 20 मुकाबला और आएए देखते हैं दोस्तों की इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें जो है भारती टीम और साउथ अफरीका की टीम की और से किस तरीके क जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अनुरूप दिखाई दे रही है बारिस नोने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे कि थोड़ी ब बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूफ हूगेगा वैसे वैसे जो है तापमान में हमें बढ़ूतरी नजर आएगी और उसके साथे साथ दोस्तों हमें कहीं न कई कहले कि नमी घोटती ही नज़र आ जाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गये हैं बता दिया जाय न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पीछ आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होग लाल मिटी की पीछ जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगएरे बिलकुल नजर नहीं आरे बिलकुल एक समतल पीछ नजर आने वाला है और सेंट जोर्ड इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पीछ की स्थितियां मैदान की स्थ खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उत्री मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की योर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारतिय टीम ने इसको जीत लिया 117 करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और सदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओपरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अर्जित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी फिलाडी धारा साही हो गए उडगे जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले कि मकान जो धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्षदीब सिंग के पीछ पीछे चले और चार सफलता है और जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मात्र रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारती गेंद बाज वो भी तेज गेंद बाज और एक जो बचा विकर था उसको क पुल दी प्यादन निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलांकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाड़ी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉ प्रोवे नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वाइड जो की दाए हाथ के बलेबाज हैं और उनके साथी बलेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त उपन करते हुए नजर आए पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे वे हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसा दोस्तो संजू सैमसन आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे उन्हें मौका नहीं मिला निठा वो भी एक बढ़िया परफॉर्मेंस कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसा दोस्तो जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आँपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके ह धाल कि इस्पिन गेंदबाजी ओर इनके में भारती तक्सर पटेलिए में Ó उसके बाद जो है खुल्धी प्यादीप यादों की एक बहुत ही बहुत इस्पिंडरिके कह लिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था मैं आला कि एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जोएट फुल्दी पियादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमार है टीम में कि नहीं मिली और इसके साथ यसा दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज के मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खेलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की होंगे उसमें आपको बताते हैं कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टौनी डी जॉर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ क खिलाडी हैं तो वंडे मुकाबलों में हुए या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में जादा तर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बलेबाजों की और तो उसमें सफलता बलेबाजों को मिलती है और इसके साथी साथ रसी वेंडर डसें है दोस्तों जो कि एक अन्ववी खिलाडी है साथी साथ हैंडिक क्लासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हैंडिक क्लासन जो हैं आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बल्लेबाजी करने के ल नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेविव मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वह गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहां पर रिव्यू नहीं लिया अनिता जो एक बिल्कुल सटीक अलबी डाबलू कर लें और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूलें जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवासे सब्सक्राइब कर लीजिए गा और नौटिफिकेशन को भी अन जरूर से कर है और ये मुकाबला जो है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पटा जरूर है गखेब्रा के नाम से जाना जाता है गखेब्रा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की संट जोर्ज भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉंडरिय कि टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप हुगेगा वैसे वैसे जो है तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं कहीं कहले कि नमी घटती हुई नजर आ जाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता गेंद बाजिज है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पीच आपके स्क् लेडियम है और जितने भी पीचेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तों वो पिच बिल्कुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नज़र आए ती जिसकी का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पीच होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो धाई सोगे करीद जो है पहले पारी का ओसात स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूस टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल हमें आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच है उसमें अगर मैं चर् भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आजाएंगे इस गेंद बाजो की योर से हमें जो है एक बढ़िया गेंद बाजी जो है कहरतो रहा हों की बैलेंच डपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिति पिछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको बता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आसमान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है आमे कराते हुए नजर आएं है और जैसा पर फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़ियां जो प्रदर्सन हैं वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइस सुदर्सन और सुरेय सयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गयकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उम कि कुल मिला करके बल्लेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला और बल्लेबाजों की और से एक बढ़िया जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं और दोस्तों अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ ये साथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे की आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार चे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नोटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो कि बहुत ही जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो कि हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीग्राम चैनल को आवसे से जोईन कर लिजे लिं की टेम के कप्तान है और उनके विरोधी टेम के कप्तान भारतिया टेम की और सी जहां पर केल राहुल टीम की कप्तानी कर रहे हैं और अब मकाबले में जहाँ पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखी यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं नहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनरी टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खिल रहे हैं कौन-कौन स जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक दिवसीय मुकाबला था उसमें काफी पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्दसता की अपारी खेली है उनका जब अर्दसता की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेलकम स्वागतम सू स्वागतम जी यह इस वक्ते जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाये दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सुरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तो यह साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर मुकाबला रहा था पहला ओडियाई मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकर हमकी योड से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब कियल रा सेंट जोर्द इलिज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पीछ की स्थितियां मैदान की स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल 10 ओबरों में 37 रंदे कर भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है कहले कि मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले की कदम पे कदम मिलात हुए अर्षदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मात्र रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंद बाज वो भी तेज गेंद बा आये देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे कि आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिगारम चैनल को अगर आप लोगों नहीं जोईन किया तो टेलिगारम चैनल को भी जोईन कर लीजेगा जहाँ पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिगारम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ सा मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वार्ड जो की दाए हाथ के बल्ले बाज हैं और उनके साथी बल्ले बाज बाए हाथ के साइश सुदरसन interaction जो की एक जबर्दसत open करते हुए नजर आये पहले मुकाबले में स्रेयस येर भी पीछे पीछे सांथ बढ़िया देते हुए नजर आये तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़ियां कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ ही साथ दोस्तो संजू सैमसन आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन उन्हें मौका नहीं मिला निथा वो भी एक बढ़िया परफॉर्मेंस कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तो जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मियाओं पर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों की नीचले करन में भारती टीम की ओर से अकसर पर टेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको समालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़ा से कहीं न कहीं हम बात कर लें दोस्तो तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जरूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं जिसका निप्टारा जोएद फुलदी पियादों नहीं किया था वही पर दोस्तों आपको बता दें कि मुकेश कुमार है टीम में तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेएंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिलकुल भी कोई गुंजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल रहूल है वो को South Africa की playing 11 होगी South Africa की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दें कि रिजा हेंड्रिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंड्रिक्स के साथ साथ टॉनी डी जौर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथी खिलाडी र वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड बॉल क्रिकेट में ज़्यातर ये देखा जाता है कि अगर लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन के साथ अगर कोई भी टीम उतरती है तो उन्हें मदद जरूर मिलता है कि गेंदबाजों को परसान किया जाता है बल्लेबाजों क यृष्ण छोग उसमें सफलता बल्लेबाजों को मिलती है और इसके साथिसाथ रसी वैंडर डचेन है डोस्तो जो कि एक अफ़वी खिलाडी है साथिसाथ हैंरिक कलासन जो की आपको बता दिया जाएक है कि आज आपको बता दिया जाएकि विकेट कीपर बल्ले बाज हैं और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी रही है डेविड मिलर भी है जो की काफी नीचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाए हाथ के साथ मिडिल ओडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ केसाओ महराज हैं दोस्तो अन्डरे बर्गर हलाकि अपना डेविड मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवि मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज हैं इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को आन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ऑन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला आज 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 आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और जैसा कि आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बहुत ही जबर्दस्त है और ये मुकाबला आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अलोकि इसका जो नाम है थोड़ा साथ पता जरूर है गक्वरा के नाम से जाना जाता है गक्वरा सहर के ये इलीजबेथ पार्क जो की सिंट जॉर्स भी इसका नाम है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है गोला नजर नहीं आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कह से करके जो है इस मैदान की बॉंडरिया है जो कि हमने देखा भी है इस मैदान पर दूसरा टी-20 मुकाबला और आएए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की और से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अनुरूप दिखाई दे रही है बारिस नोने की जो संभावना है वो जरूर यहाँ पर आपको बता दे कि थोड़ी बहुत बनी हुई है हालनकि दोस्तों को मिलाकर के कह लिए जाय कि बारिस नहीं होगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है चासाथ गंटे का चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को बिल सकते है लेकिन अभी मौसम बिलकुल साफ है नमी थोड़ा बले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर करके कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिछ रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिछ रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके का रहने वाला है तो ये पिछ आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पिछ जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे बिलकुल एक समतल पिछ नजर आने वाला है और साउथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी स्टेडियम हैं और जितने भी पिछेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो पिछ बिलकुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले में थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पिछ पर जो है थोड़ी छोट छोटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इस मिट्टी पर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो बैलेंजड पिछ होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो धाइसों के करीब जो है पहले पारी का ओसत स्कोर है इस मैदान पर वहाई पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहां का ओसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाईश टोटल इस पिच का है और लोवेश टोटल 119 रन है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना स्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तौर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है Spin गेंदबाजों पर लगातार भारी पढ़ते हुए नजर आये हैं और इस मुकाबले में भारी पढ़ते हुए नजर आ जाएंगे इस गेंदबाजों की योर से हमें जो है एक बढ़ियां गेंदबाजी जो है कैरतो रहा हो की बैलेंच डेपी जो है नजर आने वाला है तो पीछ रिपोर्ट की इस्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो की जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आसमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है वामे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइन सुदरसन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी कैलेकुल मिलकर के दोस्तों की आर्थ सत्की पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सत्की तो साज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों इक बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से साइस सुदर्सन और सुरेय सैयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारती टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकि यहां पर आप सभी को बता दिया जा दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बलेबाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बलेबाजो की और से एक बढ़िया जो खेल हैं हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुवात सही दिखाए और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सबस्क्राइब बटन होगा उससे जरूर से आउन कर लीजिए और साथ यसाथ बेल आइकन की घंटी को दबा लीजिए जिससे की आपके पास जो सूचनाए हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी दो चार चे मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सबस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को आउन करिए मुकाबला जो की बहुती जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए है और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीगराम चैनल को आवससे जोईन कर लीजे लिंक इन डिस्क्रिप्सन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेलीगराम को जोईन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वगएरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे है इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आडम माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहूल टीम की कप्तानी कर रहे हैं और अब मकाबले में जहां पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब जादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सबस्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखी हैं यहां पर आपको बता दोस्तों की इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कोल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए दोस्तों की टी 20 के मुकाबले में भी ज्यादा तर साउथ अफरीका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साउथ अफरीका ने ही टॉस जीता और आईए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहां पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन कौन से खिलाडी खिल रहे हैं कौ पहले आपको बता दूकि के टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवाड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवाड जो पहला एक दिवस्य मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साई सुदर्सन का और साई सुदर्सन ने भाई साभ लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतर राश्टी एक दिवस्य मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाया कि सुदर्सन ने अर्दसता के पहले ही ODI मैच में, अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्दसता की अपारी खेली है स्रेय सायर भी उनका जब अर्दसता की इन्होंने भी लगाया और उसके बाद तो फिर ज्यादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भी नंदन वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाए दोस्तो कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तो ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की ओर से लिया गया था हाला कि टॉस हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रह बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दो दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की य इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंद बाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस ख चली और उस आणधी में सही कि सभी फिलाडी जो है धारा साही हो गए उड़ गये जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी है कहले कि मकान ज़े धरा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफ्रिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारती गेंदबाज वह भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाड़ी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ से पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहां पर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है आपको कॉमेंट बॉक्स के साथ साथ डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन कौन से जो खिलाडी है हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एकवाइड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज है और उनके साथ ही बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आए पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आए तीसरे मुकाबले में जहांँ पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़ीया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ीया प्रधरसन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसाथ दोस्तों संजु सैमसन और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से में आपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहाँ पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी कहीं नहीं हम बात कर लें दोस्तों तो मुकाबले में जो है इस्पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दूं कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदी प्यादों नजर आ रहे हैं और कुलदी प्यादों की एक बेतर कि मुकेस कुमार जो कि तेज गेंद बाजी में इनको सफलता कहले कि नहीं मिली और इसके साथ ये साथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जिनोंने चार सफलता है दज्की और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आए है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई बुनजाइस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नही खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दें कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टॉनी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं ह जो की और तो उसमें सफलता बल्लेबाज जो को मिलती है और इसके साथी साथ रसी वेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्फवी खिलाडी है साथी साथ हेंडिक प्लासन जो की आपको बता दिया जाए कि आज टीम में जो है आपको नजर आएंगे हेंडिक प्लासन जो है फिनिचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाएं हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ केसाओ महराज हैं दोस्तो अल लिंडे पेलुकुआवा साथित तबर जाई समसी और नांद्रे बर्गर नांद्रे बर्गर हलाकि अपना डेवी मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांद्रे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद याद है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अनिता जो एक बिल्कुल सटी लिक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रूर सचाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चैनल को स चैनल के माध्यम से जो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा कि आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबला बेहादी जबर्दस्त है और ये मुकाबला जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अला कि इसका जो नाम है मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साधा नहीं नजर आता है कहीं 80 मीटर की तो कहीं भाई साथ मीटर कहीं 65 मीटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इस मैदान की बॉ की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभावना है वो जरूर यहां पर आपको बता है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप हुगेगा वैसे वैसे जो है तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं कहीं कहले कि नमी घटती हुई नजर आ जाएगी 19 कुल मुकाबले खेले गए हैं बता गेंदबाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कह लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पीच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पीच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो यह पीच आपके स्क लेडियम हैं और जितने भी पीचेज हैं सभी के सभी जो भी है दोस्तों वो पीच बिल्कुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी पीच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घासे नज़र आ थी जिसकी वज़े से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़े से ही बल्ले बाज फ़स आते हैं लेकिन इसमें टीपर जो है दोस्तों तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर ग वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का आउसती स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर लें कि स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज है हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेश टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर लें तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपर कहना चाहेंगे लाश्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंद बाजो ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पिन गेंद बाजो ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पढ़ते हुए न theaters आए आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पढ़ते हुए नजर आजाएंगे तेज गेंदबाजों की योर से हमें एक बढ़ियाक मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आस्मान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत तीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह स की अर्थ सतकी यह पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी यह साज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़ियां जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइस सुदर्सन और स्रेय सैयर हला कि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़ियां सुरुवात जो हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़ियां जो खेल है वो हमें यहां पर बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बले बाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बले बाजो की और से एक बढ़ियां जो खेल हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे है और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुवात सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ऑन कर लीजे और साथ यसाथ ब पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नॉटिफिकेशन को अन करिए मुकाबला जो की बहती जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम करा दे रहे हैं इसके साथ ही साथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में टॉस बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारतिय टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप् कि टॉस होने में अब ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जॉर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं ने कहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़े है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया जाए जाए दोस्तों कि टी-20 के मकाबलों में भी जो है ज्यादा तर साथ अफरिका ने टॉस जीता और उसके बाद पहले वंडे मुकाबले में भी साथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आए देखते है कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों तो भारती टीम की जो एका दस होगी उसमें से पहले आपको पता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपक जो पहला एक दिवसी मुकाबला था उसमें काफी बड़ी हैं उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइश सुदरसन का और साइश सुदरसन ने भाई सहाव लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवसी मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि साइश सुदरसन ने अर्द साथ तक अपने पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्द साथ की अपारी खेली है तो इसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पह हुँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भिनंदन वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्ते जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूजरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और अफरीका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरीका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकर हमकी योड़ से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपोर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहुल ने कहा कि कोई बात नह चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि बाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रहे गया लेकिन इस दूसरे ODI मुकाबले में मैं आपको बता दू कि ये मुकाबला जो है सेंट जोर्द इलीज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहा 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारती टीम तो भारती टीम की ओर से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिला करके जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम ने इसको जीत लिए 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साइस सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले कि आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और सद संधी में सभी हिलाडी जो है धारा साही हो ऊगए उडगे जिस तरीके से भूकंप में हमने देखा है कई बार की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस खान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओबर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धरती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आए हमारे भारतिये गेंदबाज ओभी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इ इस मुकाबले में भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर ले जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एका दस है उसमें कौन कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की और से भी तुराज का एकवार्ड जो की दाए हाथ के बल्लेबाज हैं और उनके साथी बल्लेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुक सब्सक्राइब खेलते हुए नजर आजाएंगे संजू सैंसन उन्हें मौका नहीं मिला निथा वह भी एक बढ़ीया पर्फोर्मेंस कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसा दोस्तों जोहां पर तिलक वर्मा है में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से मैं आँपर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी जो है हमें यहां पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी में इनके आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेस्पिन गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़ां से कही न कहीं हम बात कर लो दोस्तों मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप यादों की एक बेतरीन परफॉर्मेंस जो हमें देखने को मिली और कुलदीप यादों ने बहुत ही बेतरीन जो परफॉर्मेंस के लिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था हमें अलाएक एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जो है कुलदीप यादों ने ही किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेस कुमा अबले में भी खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अरसदीप सिंग जो की तेजगेंद बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ हैं वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे अडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खेलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साथ अफरीका की प्लेंग 11 होगी साथ अफरीका की ओर से जो ख खिलाडी होंगे उसमें आपको बताते हैं कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टानी डी जोर्जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं ह जो की और तो उसमें सफलता बल्लेबाज जो को मिलती है और इसके साथी साथ रसी वेंडर डसेन है दोस्तों जो की एक अन्फवी खिलाडी है साथी साथ हेंडिक कलासन जो की आपको बता दिया जाए कि आज टीम में जो है आपको नजर आएंगे हेंडिक कलासन जो है आपको निचले करम में बलेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाएं हाथ के साथ मिड़ी लॉडर समाल रहे हैं वियान मुलडर ओल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेन पर कैज भी चुटा तो अच्छे गेन बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है पाकि आप सभी लोग ज़रूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग जो है चै अच्छा में बाज़ा है जरूर से कर ली जयाता जूटा ले जाता है गखेब्रह सहर के यह इलीज बेथ, आर्क जो नाम है काफ़े लम्बा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुबी आपको बता दो दोस्तों कि इस मैदान की जो बॉंड्रियां भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की ओर से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडिशन की बात कर ले तो थोड़ी बहुत मानसून जो है वो बारिस के अंग्रूप दिखाई दे रही है बारिस होने की जो संभा अब्ला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिल्कुल साफ है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे जो है धूप होगेगा वैसे वैसे जो है तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ह गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मिलाकर के कहा लिया जाये दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाये कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम पिच रिपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं पिच रिपोर्ट में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये पिच आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी लाल मिटी की पिच जरूर है और आपको बता दे कि क्रैक्स वगेरे जो है बिलकुल नजर नहीं आ रहे हरी भरी घांस देखी थी और मैदान पर साथी पिच पर जो है थोड़ी छुट छुटी घांसे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा स्विंग मिल रहा था और स्विंग गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इस मैदान की बात कर ले तो धाइसों के करीद जो है पहले पारी का उसात स्कोर है इस मैदान पर वहीं पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रंज जो है यहां का उसात स्कोर है साड़े 300 के करीब यहां पर कर ले कि स्कोर बन सकता है क्योंकि 317 रंज हाइस टोटल इस पिछ का है और लोगेश टोटल 119 रंज है वहीं पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चरचा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना इस्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपर कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंदबाजों ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पीन गेंदबाजों ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे इस गेंदबाजों की ओर से हमें जो है एक बढ़िया गेंदबाजी जो है कैरतो रहा हो की बैलेंच डेपी जो है नजर आने वाला है तो पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जो है रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको पता जो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरिका को हराया है अभी उनकी जो कॉन्फिडेंस है वो अभी आस्मान छू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहांपर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है हमें कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साइं सुदर्सन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी अपारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी असाज़दारी करते हुए मुकाबले को जीताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके साइं सुदर्सन और स्रेयस ऐयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुआत की हम ही कुल मिला करके बल्लेबाजो के हक में रहने वाला है मुकाबला और बल्लेबाजो की और से एक बढ़िया जो खेल है हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुआत सही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे ही आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भी 2-4-6 मिनट जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं आपको जो है पूरे मुकाबले की जो जानकारी है वो सबसे पहले आपको मिल सके तो देर विल्कुल भी ना करिए जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करिए वीड के इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कॉमेंट बॉक्स टेली ग्राम को जो आइन करिए हाँ पर आपको लगातार हम टीम्स वेगरे जो है प्रोवाइड करा दे रहे हैं इसके साथ इसाथ जो है दोस्तों आपको बता दिया जाए कि मकाबले में टास बेहद ही इंपॉर्टेंट है और आड़म माकरम के साथ जो की टीम के कप्तान है और उनके विरोधी टीम के कप्तान भारती है टीम की और से जहां पर केल राहुल टीम की कप्तान ही कर रहे हैं और अब मकाबले में जहाँ पर आप सभी को बता दूँ कि टॉस होने में अब ज्यादा वक्त नहीं रह गया है तो सभी के सभी लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखी यहाँ पर आपको बता दोस्तों कि इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर कुल मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं नहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बाजी करने का जो नीड़ है वो हमें देखने को मिले आपको बता दिया में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोनरी टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी खिल रहे हैं कौन-कौन स जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेइंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गयकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे रितुराज गयकवार्ड जो पहला एक दिवस्तिय मुकाबला था उसमें काफी साथ नहीं डे पाई थे साइसी फुदर सनिका और साइसी Kab arrived वाए सः गेला है इस मुकाबले में पहले अंतर राष्टी एक दिवस्त्री मुकाबले में जहाँ आपको बता दिया जाकि साइसी सुंदर्सन ने और दसता कंप ने पहले ही odi i matchоздor में अपने करियर केнего おड़ी यह नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में जो हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत- बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- मुकाबला रहा था पहला ओडियाई मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की योड़ से लिया गया था हाला कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब कियल र सेंट जोर्द इलिज बेथ पार्क के मैदान पर जो हो रहा है तो इस यहां पर का रहेगी पीछ की स्थितियां मैदान की स्थितियां ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दो दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफरिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर तो भारती टीम की और से आपको बता देना चाहूंगा कि कुल मिलाकर के जहां तक हम देख पा रहे हैं कि 16.4 ओबर की गेंदबाजी के साथ जो है भारती टीम न करके चेज कर लिया जिसमें और सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने बावन रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस खान और अरसदीब सिंग का और सदीब सिंग ने कुल दस ओपरों में 37 रन दे करके पांच सफलताएं अरजित किये यानि कि दोस्तों हम कहले कि और सदीब सिंग की पूरी तरीके से आंधी चली और उस आंधी में सभी हिलाडी धारा साही हो गए उड़ गए जिस तरीके से भुकंप में हमने देखा है क वहीं बार की पूरी जो है कहले की मकान धारा साही हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों की जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले की कदम पे कदम मिलाते हुए अरशिदीब सिंग के गेंदबाज ओभी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन कौन से खिलाडी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएंगे आईए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कराई है आप सभी को दी है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए नौटिफिकेशन को ओन जरूर से करके रखिए जिससे की आपके पास आने वाले मुकाबले की जो सूचना हो वो सबसे पहले जो है आपको मिले और टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नह सबेश भी जो है मिल जाएगा तो जाकर के टेलिग्राम चैनल को जो है आवाशेशे जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले हैं तो भारती टीम की ओर से भी तुराज का एक वार्ड जो की दाए हाथ के बलेबाज है और उनके साथी बलेबाज बाए हाथ के साई सुदरसन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आए पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहाँ पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़िया प्रदर्सन जो है हमें द खा सकते थे और इसके साथ years एक बहुत ही इंपोर्टेंट खिलारी हो जाते हैं क्योंकि जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की और से भी हमें यहां पर एक बड़ियां पारी जो है देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों कि नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज़ गेंदबाजों ने ही सारा जो है काम कर दिया था और इसी वज़े से कहीं नहीं हम बात कर ले दोस्तों तो मुकाबले में है इस पिन गेंदबाजों की जुरुत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहां पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं और कुलदीप यादों की एक बेतरीन परफॉर्मेंस जो है हमें देखने को मिली और कुलदीप यादों ने बहुत ही बेतरीन जो परफॉर्मेंस आ कहलिया जा दोस्तों उनकी यूर से देखने को मिला था हमें अलाई कि एक विकेट ही रह गया था जिसका निप्टारा जोएट फुल्दी पियादों नहीं किया था वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि मुकेश कुमार है टीम में मुकेश कुमार जो कि तेज गेंद बाजी में इनको सफलताज कहले कि नहीं मिली और इसके साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खान जीनों ने चार सफलता है दर्जकी और आज की मुकाबले में भी जो एक खेलते हुए नजर आएंगे जो कि तेज गेंद बाजी कराते हुए दिख जाएंगे तो यह आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका दस भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाईस नजर नहीं आ रही है जो कि टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की म मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टॉनी डी जॉर्जी जो की बाएं हाथ के बल्ले बाज हैं और इनके साथ ही खिलाड़ी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाड़ी हैं तो वन्डे मुकाबलों में हो या फिर वाइड ब बलेबाजों को मिलती है और इसके साथ साथ रासीव एंड़र डसीन है दोस्तों जो कि एक अन्वावी खिल्लाडी है साथ साथ हंड्रिक कलासन जो कि आपको बता दिया जाए कि आज टीम में आपको नजर आएंगे हेंडिक कलासन आपको बता दिया जाए कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और बहुत खूब खेलते हैं लेकिन इनको चलने नहीं दिया जा रहा है जो कि एक कहलेगी दोस्तो भारती टीम की एक मुख्य कड़ी दही है डेविड मिलर भी हैं जो की काफी नीचले करम में बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं बाएं हाथ के साथ मिडी लॉडर सम्हाल रहे हैं वियान मुल्डर ऑल राउंडर खिलाडी की भूमिका अदा करने वाले हैं इसके साथ केसाओ महराज हैं दोस्तो लिंडे पेलिकोवा, सातित तबरजाई समसी और नांदरे बर्गर नांदरे बर्गर हलाकि अपना डेवी मुकाबला खेल रहे हैं लेकिन नांदरे बर्गर की अभी मुझे वो गेंद यार्द है जो की साइस उदरसन के जाकर के पैरों पर टकराई थी वहाँ पर रिव्यू नहीं लिया अन्यता जो एक बिल्कुल सटीक LBW आउट था और अपने डेवी मुकाबले में पहला विकेट पा भी सकते थे एक बार इनके गेंद पर कैच भी चुटा तो अच्छे गेंद बाज है इनको किसमत साथ नहीं दे रहा है बाकि आप सभी लोग जरूर से चाहेंगे कि सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नौटिफिकेशन को अन करना ना भूले जी हाँ आप सभी के बीच आने वाले सभी मुकाबलों की जानकारी आप सभी के साथ हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो चैनल को अवाशे से जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नौटिफिकेशन को भी ऑन जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ये मुकाबला जो की आज आज आपको इस चैनल के माध्यम से जो है जरूर से देगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसा की आप सभी को पता दिया जाए दोस्तों की मुकाबला बेहाद ही जबरदस्त है और ये मुकाबला जो है आपकी स्क्रीन पर है काफी लंबा चोड़ा इस मैदान का नाम है और इस मैदान की एक खुभी आपको पता दो दोस्तों की इस मैदान की जो बॉंडरिया है तिर्ची तर्ची है बिल्कुल सीधा साथा नहीं नजर आता है कहीं 80 میटर की तो कहीं 60 میटर कहीं 55 میटर कहीं 70 मीटर ऐसे करके जो है इ देखा भी है इस मैदान पर दूसरा T20 मुकाबला और आएए देखते हैं दोस्तों कि इस दूसरे वंडे मुकाबले में हमें भारती टीम और साउथ अफरिका की टीम की और से किस तरीके का जो प्रदर्सन है वो हमें देखने को मिलता है और इस मैदान की अगर हम वेदर कंडि हुई है खालंकि दोस्तों कुल मिलाकर करके कह लिया जाए कि बारिस नहीं होगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन वंडे मुकाबला है चलने वाला मुकाबला है तो थोड़ा बहुत बुंदा बांदी देखने को मिल सकता है लेकिन अभी मौसम जो है बिलकुल साप है नमी थोड़ा बहुत बनी हुई है और जैसे जैसे धूप हुगेगा वैसे वैसे तापमान में हमें बढ़ोतरी नजर आएगी और उसके साथ ही साथ दोस्तों हमें कहीं नहीं कहीं कहले कि नमी घटती हुई नजर आजाएगी 19 कुल मुकाबले कहले गए है बता दिया जाए दोस्तों इस मैदान पर 37% मुकाबले पहले बले बाजी करने वाली टीम और 58% मुकाबले पहले गेंद बाजी करने वाली टीमों ने जीत दर्ज किये हैं और कुल मुलाकर के कहा लिया जाए दोस्तों तो तेज गेंद बाजी जो है वो कहीं न कहीं यहां पर कहा लिया जाए कि थोड़ा सा मददगार जरूर से रहेगा आईए हम pitch report की चर्चा कर लेते हैं pitch report में आपको बता देते हैं कि जो खेल है वो किस तरीके कर रहने वाला है तो ये pitch आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लाल मिट्टी की pitch जरूर है और आपको बता दे कि cracks वगेरे जो है बिल्कुल नजर नहीं आरे बिल्कुल एक समतल pitch नजर आने वाला है और साथ अफरिका की लगभग लगभग सभी जितने भी stadium है और जितने भी pitches है सभी के सभी जो भी है दोस्तो वो pitch बिल्कुल समतल किया गया है और हमने पिछले मुकाबले हम थोड़ी सी हरी भरी घास देखी थी और मैदान पर साथी pitch पर थोड़ी छुट छुटी घासे नजर आए थी जिसकी वज़ा से तेज गेंद बाजो को काफी अच्छा swing मिल रहा था और swing गेंद बाजी की वज़ा से ही बल्ले बाज फस आते हैं लेकिन इस में टीपर जो है दोस्तो तेज गेंद बाजो के साथ साथ बल्ले बाजो को भी बेनिफिट रहेगा बल्ले पर गेंद आएगी और बल्ले पर गेंद आने का मतलब है कि रन बरसने वाला है तो balanced pitch होने वाला है बिल्कुल अगर हम साथ तोर पर देख ले तो और हम इस मैदान की बात कर ले तो 2500 के करीब जो है पहले पारी का ओसात स्कोर है इस मैदान पर वहाँ पर दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरे पारी में 210-15 रन जो है यहाँ का ओसात स्कोर है साड़े 300 के करीब यहाँ पर कर ले कि इसकोर बन सकता है क्योंकि 317 रन जो है हाईश टोटल इस pitch का है और लोवेश टोटल 119 रन है वहाँ पर दोस्तों गेंद बाजो की अगर चर्चा कर ले तो तेज गेंद बाजो का अगर हम तुलना है स्पिन गेंद बाजो से करें तो भाई साब जमीन आसमान का फरक है बिल्कुल है मैं आपको कहना चाहेंगे लास्ट के जो 10 मैच हैं उसमें अगर मैं चर्चा करो तो 95 विक्टे जो है तेज गेंदबाजों ने अरजित किये हैं और 17 विक्टे जो है इस्पीन गेंदबाजों ने निकाले हैं तो साफ तोर पर ये कहना चाहूँगा कि तेज गेंदबाज जो है इस पीन गेंदबाजों पर लगातार भारी पड़ते हुए नजर आए हैं और इस मुकाबले में भी भारी पड़ते हुए नजर आ जाएंगे तेज गेंदबाजों की योर से हमें एक बढ़िया पिछ रिपोर्ट की स्थिती कुछ इस तरीके जोहर रहेगी इस मुकाबले में बाकी यहाँ पर आपको बता दो कि जिस तरीके से भारती टीम ने पहला एक दिवसी मुकाबला जो खेला है पहला वंडे मुकाबला जिस तरीके से साउथ अफरीका को हराया है अभी उनकी जो वो अभी आसमान चू रही होगी क्योंकि बहुत ही बढ़ियां गेंद बाजी की बदालत टीम को सिकस्त दिया है और उसमें आवेज खान होंगे जहां पर अरसदीव सिंग होंगे यह सभी मिलकर के बहुत ही जबरदस्त गेंद बाजी जो है आमे कराते हुए नजर आएं है और जैसा कि साई सुदर्सन और स्रेयस ऐयर की जो जोड़ी रही थी कैले कुल मिलकर के दोस्तों की अर्थ सतकी पारी दोनों ही बल्लेबाजों ने खेला और सतकी साज़दारी करते हुए मुकाबले कुछ जिताया और एक बार फिर से हम चाहेंगे कि दोनों ही बल्लेबाज एक बढ़िया जो प्रदर्सन है वो करके दिखाएं और आईए देखते हैं कि किस तरीके से जो है साइस सुदर्सन और सुरय सयर हलाकि इनसे पहले रितुराज गैकवार्ड भी है तो एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद करते हैं भारतिय टीम की और से एक बढ़िया सुरुवात जो हमें देखने को जरूर मिले और एक बढ़िया जो खेल है वो हमें यहां पर नजर आए बाकी यहां पर आप सभी को बता दिया जाए दोस्तों कि मुकाबले में जो है कहीं न कहीं कुल मिला करके बलेबाजों के हक में रहने वाला है मुकाबला औ और बल्लेबाजों की ओर से एक बढ़िया जो खेल है हमें नजर आएगा अरसदीव सिंग जो की पिछले मैच के हीरो रहे थे और फिर से चाहेंगे कि अरसदीव सिंग अपना कमाल सुरुआत से ही दिखाएं और दोस्तों आप लोग भी अपना कमाल दिखाईए वीडियो को लाइक करिए आपके वीडियो के नीचे जो है सब्सक्राइब बटन होगा उससे जरूर से ओन कर लीजे और साथ यसाथ बैल आइकन की घंटी को दबा लीजे जिससे की आपके पास जो सूचनाय हैं वो सबसे पहले आप सभी को मिले और आप हमारे साथ जुड़ करके जो भ मुकाबला जो की बहुत ही जबरदस्त होने वाला है और मुकाबला जो की हम सबसे पहले आपके पास लेकर के आए हुए हैं और दोस्तों टॉस की और चले उससे पहले आप सभी को बता दे कि टेलीगराम चैनल को आवसे से जोईन कर लीजे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉ ऑर अइडम माकरूम के साथ जो की टीम के कपतान है और उनके वेरोधी टीम के कपतान भारती जेहां पर केल्राफुल टीम की कपतान ही कर रहे हैं और現在 mm काबले में जहां पर आप सभी को बतादू हैं कि टास होने में अवज्यादा वक्त नहीं रहा गया है तो सभी के सभी योग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और देखिए यहाँ पर आपको बता दोस्तों की इस सेंट जोर्ज इलिजबेत के मैदान पर को मिला करके कह लिया जाए तो थोड़ा सा जो है कहीं नहीं टॉस जीतने के बाद हो सकता है कि पहले गेंद बा में भी साउथ अफरिका ने ही टॉस जीता और आए देखते हैं कि दूसरे मुकाबले में दूसरे वंडे मुकाबले में कौन सी टीम को जो है टॉस में जीत मिलती है और टॉस जीतने के बाद क्या यहाँ पर चर्चा होता है उससे टॉस हो से पहले आईए हम आपको बता दे कि दोने टीमों के प्लेइंग 11 में कौन कौन से खिलाडी खेल रहे हैं कौन कौन से खिलाडी जो है आज खेलते हुए हमें नजर आने वाले हैं आईए देख लेते हैं भारती टीम की अगर हम प्लेइंग 11 की बात कर ले दोस्तों तो भारती टीम की जो एका दस होगी उसमें से पहले आपको बता दो कि केल राहूल जो की टीम के कप्तान है और इनकी देखरेक में भारती टीम की जो प्लेंग 11 होने वाली है उसमें आपको बता दिया जाए कि रितुराज गैकवार्ड होंगे खेलते हुए नजर आएंगे दिखे लितुराज गैकवार्ड जो पहला एक दिवसी मुकाबला था उसमें काफी बढ़ियां उन्होंने किया था बट साथ नहीं दे पाये थे साइस सुदरसन का और साइस सुदरसन ने तो भाई साहब लाजवाब खेला है इस मुकाबले में पहले अंतराश्टी एक दिवसी मुकाबले में जहां पर आपको बता दिया जाए कि सुदरसन ने अर्द साथ तक अपने पहले ही ODI मैच में अपने करियर के पहले ही मैच में जो इन्होंने अर्द साथ की अपारी खेली है सुर्य सायर भी उनका जब अर्दस साथ देते हुए नजर आया अर्दस साथ की इन्हों ने भी लगाया और उसके बाद तो फिर जादा कुछ रहा ही नहीं आता है मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 बताने से पहले हम याद दिला दे कि पहला जो मुकाबला था उसमें क्या कुछ हुआ था और इस मुकाबले में हमने क्या कुछ देखे थे और इस वक्त जितने भी मारे साथ ही जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं किरकेट के इस महा संगराम में आप सभी का हार्दी का भी नंदन वेलकम स्वागतम सु स्वागतम जी यह इस वक्त जितने भी दोस्त तमाम सुनने वाले सुरताओं का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस दूसरे ODI मुकाबले में जहां पर भारत और साउथ अफरिका आमने सामने और आपको बता दिया जाये दोस्तों कि भारत की टीम ने एक मैच जीत लिया है और सरिंकला में जीत करके बढ़त बना लिया है और अब इसके साथ ही दोस्तों ये साउथ अफरिका के लिए काफी बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि अगर साउथ अफरिका इस मुकाबले को नहीं जीतती है और भारत अगर इस मुकाबले को जीत लेती है तो फिर सिरीज में जो है आगे बढ़ जाएगी टीम वैसे आपको बता दिया जाए दोस्तो जो मुकाबला रहा था पहला ODI मुकाबला उसमें आपको बता दू कि पहले बल्ले बाजी करने का जो फैसला है साउथ अफरिका कप्तान एडम मारकरम की ओर से लिया गया था हाला कि टॉस हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समझ रहे थे लेकिन उसके बाद जब केल राहूल ने कहा कि कोई बात नहीं है हम जो है पहले फिल्डिंग ही करना चाहते थे तो फिर ऐसा लगा कि वाई बिल्कुल अब चलिए टॉस का फिर बहुत बड़ा महत्व नहीं रह बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको बता दो दोस्तों कि पहले बल्ले बाजी करते हुए साउथ अफ्रिका की टीम 116 रनों पर धेर हो गई 27.3 ओबर के खेल खेलने के बाद और उसका पीछा करने के लिए जब उतरी मैदान पर भारतिय टीम तो भारतिय टीम की इसको जीत लिया 117 रन बना करके चेज कर लिया जिसमें अर्द सतक की पारी जो है स्रेय सयर ने 52 रन बनाए और नाट आउट जो है साई सुदरसन ने 55 रनों की पारी खेली और गेंद बाजी में तो पूरा कहले की आंधी आ गया पूरी तरीके से तुफान आ गया आवेस ख चली और उस आणदी में जभी फीलाडे जो यह धारा साही ओगए उडगे जिस तरीके से भुकम्प में हमने देखा है कई बार की पूरी की पूरी जो है काले की म धारा आई हो जाता है वैसे पूरी तरीके से हम कहले दोस्तों कि जो साउथ अफरिका की टीम है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गई वहीं आवेस्थान ने भी बिलकुल कहले कि कदम पे कदम मिलाते हुए अर्शदीव सिंग के पीछे पीछे चले और चार सफलता है अर्जित कि ये आठ ओवर में तीन मैडन ओवर डाले और 27 मातर रन दिये और साउथ अफरिका की धर्ती पर साउथ अफरिका खिलाफ कमाल करते नजर आये हमारे भारतिय गेंदबाज वो भी तेज गेंदबाज और एक जो बचा विकर था उसको कुल्दी प्यादों निप्टाया और अपना खाता खोला इस मुकाबले में अलंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए कि इस मुकाबले में जो है भारती टीम की जो एका दस होगी वो कौन-कौन से खिलाड़ी होंगे जो की खेलते हुए नजर आएगे आए देख लेते हैं और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग जो है वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले आप इस वक्त सूपर कॉमेंटरी चैनल पर जुड़े हुए हैं और आप सभी के बीच लगातार हमने हर एक मुकाबले की जानकारी आप सभ टेलिग्राम चैनल को अगर आप लोगों ने नहीं जोईन किया तो टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर लिजेगा जहांपर आपको हर एक मुकाबले की जो फैंटसी टीम है आपको प्रोवाइड करा दी जा रही है टेलिग्राम का लिंक जो है आपको कॉमेंट बॉक्स के सा के अवाशेशे जोईन करिएगा आपको जो लिंक है वो कॉमेंट बॉक्स के सासा डिस्क्रिप्सन भॉक्स में मिल जाएगा आईए हम आपको बता दे भारती टीम की जो एकादस है उसमें कौन-कौन से जो खिलाडी हैं हमें खिलते हुए नजर आने वाले है तो भारती टीम क योर से बी तुराज का एकॉइड जो की धाएंहात के बल्लेबाज हैं और उनके साहतीब बल्लेबाज बाएंहात के साई सुदर्सन जो की एक जबरदस्त ओपन करते हुए नजर आया पहले मुकाबले में स्रेय सायर भी पीछे पीछे साथ बढ़िया देते हुए नजर आया तीसरे मुकाबले में जहां पर उनकी ओर से भी बहुत ही बढ़िया कहले दोस्तों की जो खेल है वो हमें नजर आया और इस मुकाबले में भी हम उमीद करते हैं कि एक बढ़ियां प्रदर्सन जो है हमें देखने को मिलेगा इसके साथ इसाथ दोस्तो संजू सैमसन जो है आपको मुकाबले में खेलते हुए नजर आ जाएंगे संजू सैमसन जो है उन्हें मौका नहीं मिला ने था जो है वो भी एक बढ़ियां परफॉर्मेंस जो है कर दिखा सकते थे और इसके साथ इसाथ दोस्तो जहां पर तिलक वर्मा है टीम में और तिलक वर्मा को भी टीम में मौका दिया गया है जरूर से हम यहाँ पर कहना चाहेंगे तिलक वर्मा भी जो है एक बहुत ही important खिलारी हो जाते हैं क्योंकि लगातार जो मौके हैं इन्हें भी दिये जा रहे हैं और तिलक वर्मा की ओर से भी हमें यहाँ पर एक बढ़िया पारी देखने की उमीद है बाकी आपको पता दोस्तों की नीचले करन में भारती टीम की ओर से अक्सर पटेल जो की इस्पिन गेंदबाजी आपको सम्हालते हुए नजर आएंगे और इस्पिन गेंदबाजी इनके हाथों में है और वैसे तो पहले मुकाबले में इनके आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी क्योंकि तेज़ गेंदबाजों ने ही सारा काम कर दिया था और इसी वज़े से कहीं ने कहीं हम बात कर लें दोस्तों मुकाबले में जो है इस पिन गेंदबाजों की जूरत नहीं पड़ी साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दू कि मुकाबले में उसके बाद जो है कुलदीप यादों नजर आ रहे हैं इसके साथ इसाथ दोस्तों जहाँ पर आपको बता दिया जाए कि मुकाबले में आवेश खाण जीनों ने चार सफलता है दचकी और आजłości मुकाबले में जो है खेलते हुए नजर आएंगे साथे साथ अर्शदीव सिंग जो की तेजगेन बाजी जो है कराते हुए दिख जाएंगे तो ये जो है आपको बता दिया जाए कि भारती टीम की एका 10 भारती टीम की प्लेंग 11 जो की आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई पड़ रही है और भारती टीम में अभी हमें नहीं लगता है कि किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की आवशेक्ता है किसी प्रकार की कोई परिवर्तन करने की बिल्कुल भी कोई गुंजाईस नजर नहीं आ रही है जो की टीम के कप्तान केल राहुल है वो कोई परिवर्तन जो है नहीं करेंगे आडन मार्क रिकम जो है आपको बता दिया जाए दोस्तों की मुकाबले में ज़रूर खिलते हुए नजर आएंगे टीम के कप्तान है और इनकी देख रेक में जो साउथ अफरीका की प्लेइंग 11 होगी साउथ अफरीका की ओर से जो खिलाडी होंगे उसमें आपको बता दे कि रिजा हेंडिक्स होंगे जो की मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे और रिजा हेंडिक्स के साथ साथ टानी डी जोर जी जो की बाएं हाथ के बलेबाज हैं और इनके साथ ही खिलाडी रिजा हेंडिक्स जो की दाएं हाथ के खिलाडी है करके रखिएगा जितने भी दोस्ट जितने भी सांती है हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए है जी हाँ दोस्तो हम आप सभी के बीच जो है मुकाबले की सारी जानकारी जो है आप सभी को दे रहे हैं लगातार हर एक जानकारी जो है आप तक पहुंचाई है और जितने भी दोस्त जितने मित्र जुड़ रहे हैं इस वक्त आप सभी से चाहेंगे कि सभी के जबी लोग चैनल को सब्सक्राइब और शेशे कर ले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और आएए आपको बता दे दोस्तों जो भारती टीम की एका दस है भारती टीम की जो प्लेइंग 11 है उसमें कौन-कौन से जो खिलाड़ी है खेलते हुए दिखाए दे रहे हैं तोस का वक्त काफी नजदीक है इस वक्त मुकाबले में और आपको बता दू कि इस मुकाबले की जो फैंटसी टी और इस बीच जो भी मित्र हमें देख रहे है आईए एक बार देखते हैं कि हमें कौन-कौन से मित्र जो इस वक्त जुड़े हुए हैं कौन-कौन से मित्रों ने जो अभी हमें जुआइन कर रखा है आईए जरा हम भी तो चले अपने मित्रों के साथ अरुन बेनिवाल जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं अरुन जी स्वागत करता हूँ आपका आप सभी साथ ही उसे चाहेंगे कि आप सभी के सभी लोग बने रहे हैं टॉस बिल्कुल नजदीक है कुछी सिकेंट के अंदर कुछी पलों के देरी के बाद टॉस होने वाला है दोस्तों आप देख रहे हैं इस वक्त जितने भी मित्र इस चैनल के माध्यम से आपका दोस्त जहांपर किर्केट की इस महा संग्राम में आप सभी का हर्दी कभी नंदन वंदन और स्वागत वेलकम सु स्वागतम सथ दिकाल अदा प्रणावम रोहन जी हमारे साथ जुड़े हुए है अलबी मलासी सवाद जी हमारे साथ जुड़े है मुहम्मद कामरे जी हमारे साथ जुड़े हुए है मुहम्मद कामरे जी आपका भी स्वागत करता हूँ चलिए हम टॉस की ओर चलते हैं क्योंकि टॉस का सिक्का जो है अब उच्छाला जाने वाला है मुकाबले में है सर आसा करता हूँ कि आप लोग भी मस्त होंगे नरायन जी हमारे साथ जुड़े हो नरायन बहादूर जी आपका स्वागत है भोगेंदर परसाद जी हमारे साथ जुड़ गए हैं श्वागत करते हैं आपका अमीत दूबे जी जुड़ गए हैं क्या हाल चाल सर आपका चलिए आसा करता हूँ कि आप भी मस्त होंगे मस्त रहिए स्वस्त रहिए सभी के सभी लोग और भारत और साउथ अफरीका के बीच तीन वंडे मुकाबले खेले जाने वाले हैं जिसमें आज ये दोस्तों आपको बता दिया जाए कि दूसरा वंडे मुकाबला क्योंकि पहला जो मुकाबला है वो जीत लिया है भारती टीम ने जीत करके अब मुकाबले में जहां पर आए देखते हैं कि कौनसी टीम जो है टॉस जीतती है और टॉस जीतने कете बाद क्या कुछ जो खेल है हमें देखने को ब्लॉग हमारे साथ जुड़ गए हैं आपका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी मित्रों का सभी साथियों का मैं बहुत बहुत जो है श्वागत करता हूँ आप सभी साथियों से चाहूंगा कि आप सभी के सभी लोग जो हैं हमारे साथ बने रहिएगा वीडिय को अपने हैं.